हेलो एवरीवन, क्या हाल चाल है यार सभी के, सभी का स्वागत है next chapter of your organic chemistry which is amines. ठीक है, इस पर्टिकुलर चैप्टर में हम लोग यार नाइट्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड्स के बारे में पढ़ने वाले हैं। ऐसे ऑर्गेनिक कंपाउंड जिनमें नाइट्रोजन होता है, ठीक है, उनके बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं। देखो यार क्या कौन कौन आने वाला है इस चैप्टर में। इन चैप्टर में हम लोग क्या क्या पढ़ने वाले हैं। हम लोग पढ़ने वाले हैं amines को पढ़ने वाले हैं, ठीक है, हम लोग पढ़ने वाले हैं amines, हम लोग पढ़ने वाले हैं डाइजोनियम सॉल्ट्स, डाइजोनियम सॉल्ट्स को हम लोग पढ़ने वाले हैं, ठीक है, ये भी पढ़ेंगे। और हम लोग पढ़ेंगे नाइट्रो कंपाउंड्स, जो NO2 group रहता है नाइट्रो कंपाउंड्स, उनको भी पढ़ेंगे। एज वेल एज यार हम लोग साइनाइड्स को भी पढ़ने वाले हैं, ठीक है, साइनाइड्स, आइसोसाइनाइड्स, ये सारी चीज़ें यार इस पर्टिकुलर चैप्टर में रहती है। सब में ही यार नाइट्रोजन होता है, तो इनको यार नाइट्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड्स भी बोला जाता है, ठीक है। ठीक है, इन सभी में, इन चारों कैटेगरी में अगर बात करें तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट amines ही होते हैं और सबसे बड़े भी, वैसे तो इतने ज़्यादा कोई बड़े नहीं है, लेकिन अगर चारों में अगर आप कंपेयर करो तो सबसे बड़े amines ही होते हैं। तो हम लोग इसको ही सबसे पहले टारगेट करते हैं और बाकी सारे जो रहेंगे डाइजोनियम, नाइट्रो और साइनाइड्स, उसको एक पर्टिकुलर वीडियो में मैं कवर कर दूंगा, ठीक है। तो चलो यार हम लोग ऑलमोस्ट एंड पे आ चुके हैं यार हमारे organic chemistry के। I hope यार आप लोग अच्छे से पढ़ रहे होगे। एक ही यार मोटो चल रहा है हमारा कि यार पेपर फोड़ना है, ढीले बिल्कुल भी नहीं पढ़ना है, ढीला बिल्कुल भी नहीं पढ़ना है यार। हम लोग हमारा आ, एकदम organic chemistry के एंड पे आ चुके हैं, तो यार जो भी है, जो भी पढ़ा है बहुत अच्छे से पढ़ा है और अब बिल्कुल भी यार हल्का नहीं छोड़ना है अपने आप को। मेहनत करते रहो, जोरों शोर से लगे रहो। आप लोग अपने ड्रीम कॉलेज जो भी सोच रखा होगा ना यार, कुछ ना कुछ तो सोच रखा होगा कि यार यहाँ पे जाऊंगा या यहाँ पे जाऊंगी, है ना, ये ये कॉलेज मेरा टारगेट कॉलेज है, ऐसा कुछ ना कुछ तो सोच रखा होगा। उस कॉलेज को ही यार अपने दिमाग में रखना है आप लोगों को और आप लोग कंटिन्यूसली मेहनत करते जानी है, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं, हम लोग amines से स्टार्ट करते हैं और देखते हैं यार पहले amines होते क्या हैं, कितने तरीके के होते हैं, ये सारी बात करते हैं। इसमें amines के बारे में स्टार्ट करते हैं, ठीक है। देखो तीन तरीके के amines होते हैं, तीन तरीके के amines होते हैं, जैसे आर एन एच टू, ये दो हाइड्रोजन है, एक आपका कोई भी एल्काइल ग्रुप है, इसको बोला जाता है वन डिग्री अमीन, इसको बोला जाता है वन डिग्री अमीन बोला जाता है। अच्छा, एक एक हाइड्रोजन हटाते जाओ, एल्काइल ग्रुप लगाते जाओ। सपोज करो दो एल्काइल ग्रुप है और एक ही हाइड्रोजन है, एक ही हाइड्रोजन है, इसको बोला जाता है टू डिग्री का अमीन। और सपोज करो एक भी हाइड्रोजन नहीं है, तीनों के तीनों आपके एल्काइल ग्रुप है, इसको क्या बोला जाता है, थ्री डिग्री का अमीन भी बोला जाता है। One degree, two degree, three degree, ये तीन तरीके के आपके amines हो गए। वन डिग्री को और आप क्या बोल सकते हो, और आप बोल सकते हो प्राइमरी अमीन भी बोल सकते हो। टू डिग्री को आप बोल सकते हो सेकेंडरी अमीन भी बोल सकते हो, एज वेल एज थ्री डिग्री को आप बोल सकते हो टर्शरी अमीन।
टर्शरी अमीन भी आप इसे बोल सकते हो, ठीक है। जैसे यार अगर मैं आपको स्ट्रक्चर की बात करूं, जैसे वन डिग्री अमीन ले लेते हैं, आर है एन एच टू, ठीक है, तो ये रहा यार नाइट्रोजन आपका, here it is are, यहाँ पे एच, यहाँ पे एच और यहाँ पे क्या हो गया आपके लोन पेयर हो गए। नाइट्रोजन के पास क्या रहेंगे, लोन पेयर। देखो सभी के पास क्या है, यहाँ पे लोन पेयर्स है, सबके पास यहाँ पे क्या है, लोन पेयर है, ठीक है। हाइब्रिडाइजेशन की अगर हम बात करें, हाइब्रिडाइजेशन की बात करें तो तीन तो बॉन्ड दिख रहे हैं आपको, तीन बॉन्ड पेयर हो गए, एक लोन पेयर दिख रहा है, तो हाइब्रिडाइजेशन क्या हो चुकी है, sp3 हो चुकी है। sp3 hybridization with three bond pair and one lone pair. Shape क्या रहती है, शेप रहती है इसकी पिरामिडल। शेप क्या हो जाएगी इसकी, पिरामिडल शेप हो जाएगी। सही है बात, सही है। तो ये amines के बारे में बात करी। और एक और आपके तरीके के amines रहते हैं, अराइल amines. जैसे one degree, two degree, three degree रहते हैं, ऐसे ही एक रहते हैं आपके अराइल amines. बोले तो बेंजीन रिंग पे आपका कोई आ, नाइट्रोजन कंटेनिंग ग्रुप है, जैसे ये रहा आपका, जैसे ये रहा, ये this is your NH2, इसका नाम क्या है, एनिलीन। ये क्या है, एनिलीन। आपके बेंजीन रिंग पे NH2 जुड़ा हुआ है, तो ये क्या हो गया आपका, एनिलीन हो गया है। This is aryl amine, aryl amine. ऐसे सपोज करो ऐसी दो बेंजीन रिंग्स हैं, सपोज करो ऐसी दो बेंजीन रिंग्स हैं, ये दो बेंजीन रिंग्स हैं, इनको क्या बोलेंगे हम लोग, डाइफिनाइल, डाइफिनाइल अमीन। दो दो फिनाइल ग्रुप है, ये भी एक पीएच ग्रुप है, ये भी एक पीएच ग्रुप है, दो फिनाइल के ग्रुप है, तो इनको क्या बोलेंगे, डाइफिनाइल अमीन बोलेंगे, ठीक है। और भी यार आपके अलग अलग तरीके के नाइट्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड्स हो सकते हैं, जैसे ये होता है आपका, जैसे देखो ये होता है, इसकी बात करें, इसकी बात करें हम लोग, है ना, इसकी बात करें, ये हो गया आपका, ऐसा करके कुछ कंपाउंड रहता है आप लोगों के। और आपके ऐसा कुछ कंपाउंड होता है, देखो ये भी आपका कोई कंपाउंड होता है, इसको हम क्या बोलते हैं, पिरीडीन बोलते हैं। तो यार ऐसे भी ये भी आपके नाइट्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड्स हैं, नाइट्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड्स हैं। अब देखो amines को आप दो और तरीके से क्लासीफाई कर सकते हो, एक बस एक ब्रीफ आइडिया ले रहे हैं, फिर हम लोग जल्दी ही प्रिपरेशन पे ही मूव कर रहे हैं। जैसे सपोज करो आपका ऐसा कुछ है, जैसे ये एन एच, यहाँ पे ये सी एस थ्री, यहाँ पे ये सी एस थ्री, जो दो एल्काइल ग्रुप्स हैं सपोज करो सेम है, सपोज करो सेम है, जितने भी एल्काइल ग्रुप्स लगे हुए हैं, एक लगा हुआ है, दो लगा हुआ है, तीन लगा हुआ है, वो क्या है, सेम है, तो इनको हम बोलते हैं सिंपल amines, इनको हम बोलते हैं सिंपल amines. और उधर यार एल्काइल ग्रुप चेंज हो गए, जैसे सपोज करो यहाँ पे तो कौन थे, दोनों के दोनों मिथाइल थे, सपोज करो आपका एक इथाइल हो गया और एक मिथाइल हो गया, जैसे ये एन एच, ये जैसे सी एस थ्री हो गया, यहाँ पे जैसे सी टू एच फाइव हो गया, तो देखो जो एल्काइल ग्रुप है वो क्या है, अलग अलग हैं, तो इनको हम क्या बोल सकते हैं, मिक्स्ड amines बोल सकते हैं, मिक्स्ड amines बोल सकते हैं। जैसे ईथर्स में करते थे यार, जो ऑक्सीजन के लेफ्ट और राइट साइड में अगर दोनों के दोनों सेम एल्काइल ग्रुप्स हैं तो हम उनको सिंपल बोलते थे, अलग अलग हैं तो मिक्स्ड बोलते थे, ठीक है। एक यार ब्रीफ आइडिया ले लिया हम लोगों ने, amines होते क्या हैं, दिखते कैसे हैं, कितने तरीके के होते हैं, एक ब्रीफ आइडिया हमने ले लिया। अब कहाँ अब कहाँ मूव कर रहे हैं, प्रिपरेशन, कि आप लोग amines बना कैसे सकते हो। देखो preparation of amines. कुछ यार अगेन रिएक्शंस देखी भी आएंगी, कुछ नई, नई रिएक्शंस आएंगी, तो हम लोगों को आराम से सारी चीजें कवर करते हुए चलना है। सबसे पहला क्या है? सबसे पहला है reduction, reduction of nitro compounds. Nitro compounds बोले तो जिसमें NO2 लगा हुआ है, नाइट्रो कंपाउंड्स बोले तो जिसमें NO2 लगा हुआ है, उनका अगर आप रिडक्शन करते हो, उनका आप रिडक्शन करते हो, जैसे देखो ये है RNO2, इनका आप रिडक्शन करो, सपोज करो आपने रिडक्शन करा हाइड्रोजन के साथ in presence of nickel, nickel ले सकते हैं कैटलिस्ट, बिल्कुल ले सकते हैं, किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, आपका अमीन में कन्वर्ट हो जाएगा, अमीन में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। साथ में क्या बन रहा है उसको छोड़ो यार, पानी बनता है, वाटर बनता है वैसे, उसको छोड़ो। जैसे ऐसे करो, देखो ये अगर आपका कोई नाइट्रो कंपाउंड है, ये आपका नाइट्रो कंपाउंड है, इसमें आप लोगों ने अगेन क्या डाला, हाइड्रोजन डाला, इन प्रेजेंस ऑफ सपोज करो पैलेडियम डाल दिया, निकल भी ले सकते थे, पैलेडियम भी ले सकते हैं, ठीक है, ऐसे ही प्लैटिनम भी ले सकते हैं। किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, अमीन में कन्वर्ट हो जाएगा, अमीन में कन्वर्ट हो गया। ऐसे ही आप क्या कर सकते हो, जैसे आर एन ओ टू और, और कैसे कंपाउंड और कैसे कर सकते हो, ये एस एन और एच सी एल के प्रेजेंस में डाल दो आप इसे, इससे भी इसका रिडक्शन हो जाएगा आर एन एच टू में। और सिमिलरली अगर ऐसा कोई एरोमेटिक नाइट्रो कंपाउंड है, एरोमेटिक नाइट्रो कंपाउंड है और उसमें आप, आप इससे रिडक्शन कराना चाहो तो भी आपका, तो भी आपका एनिलीन बन जाएगा, मतलब अमीन बन जाएगा ना। ये रहा, इसका कॉमन नेम क्या है, एनिलीन है, इसका कॉमन नेम क्या है, एनिलीन। तो नाइट्रो NO2 compounds का, NO2 containing compounds का, नाइट्रो कंपाउंड्स का आप रिडक्शन करते हो तो आपके amines बन जाते हैं। This is one preparation of amine. और कौन सी प्रिपरेशन है, अब ये वाली जो सेकंड लिखने वाला हूं ये आप लोगों ने देख रखी है, ये हम लोग जब हेलो एल्केन्स और हेलो एरीन्स पढ़ रहे थे तो वहां पे हम लोगों ने देखा था, ठीक है। From alkyl halides, from alkyl halides, alkyl halides कैसे, वहां पे यार मैंने आप लोगों को रिएक्शन दिखाई थी एल्काइल हैलाइड की विद अमोनिया, जिसमें वो रिएक्शन बार बार करती जाती थी, करती जाती थी, क्वाटरनर, क्वाटरनरी अमोनियम सॉल्ट में बन जाता था और एक मिक्सचर बनता था, मैंने आपको समझाया था। जैसे देखो ये है आर एक्स प्लस सपोज करो इसको आपने अमोनिया के साथ रिएक्शन कराई, अमोनिया के साथ रिएक्शन कराई, क्या बन जाता है इससे, वन डिग्री अमीन बन जाती है, प्लस आपका एच एक्स बन जाता है। कौन सी बन जाती है, वन डिग्री अमीन बन जाती है। अब देखो यार हो क्या रहा है यहाँ पे, देखो मैं आपको हल्का फुल्का आइडिया वापस से दे देता हूँ। जैसे ये, ये जो आपको रिएक्शन लिख रखी है, ये हो क्या रहा है, जैसे ये आर एक्स है, करेक्ट, और आपका एन एच थ्री है, तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे क्या है, लोन पेयर है, ये इस पे अटैक कर देता है, क्योंकि यार देखो हमारे आर पे क्या रहेगा, डेल पॉजिटिव, एक्स पे हेलोजन है तो यहाँ पे क्या रहेगा, डेल नेगेटिव, तो इधर डेल पॉजिटिव अटैक कर देता है और ये एक्स माइनस यहाँ से निकल लेता है। तो यहाँ से देखो ये क्या बनता है, पहले आर एन, इधर एच, इधर एच, इधर एच, नाइट्रोजन पे पॉजिटिव चार्ज क्योंकि उसने अपने लोन पेयर दिए हैं, और ये एक्स माइनस। अब क्या करता है, नाइट्रोजन यहां से एक हाइड्रोजन से बॉन्ड खींच लेता है, तो ये देखो किस में कन्वर्ट हो जाता है, आर एन एच टू में कन्वर्ट हो जाता है, प्लस यहां से जो एच प्लस आया, ये जो एच प्लस आया और ये एक्स माइनस कन्वर्ट होके कंबाइन करके एच एक्स बना लेते हैं।
ठीक है, एक रफ मैंने आपको आइडिया दे दिया कैसे होता है। अब देखो यार क्या बन चुका है, आपका अमीन बन चुका है, वन डिग्री अमीन, वन डिग्री अमीन बन चुका है। अगर आप इस रिएक्शन को देखो, अगर आप इसके पहले स्टेप को देखो तो हो क्या रहा है, हो क्या रहा है, नाइट्रोजन के पास लोन पेयर थे, नाइट्रोजन के पास लोन पेयर थे, तो उसने लोन पेयर अपने एल्काइल ग्रुप को डोनेट करने के लिए दिए। ठीक है, और जितने ज्यादा यार लोन पेयर रहेंगे नाइट्रोजन के ऊपर उतना ही ज्यादा वो अटैक मारना चाहेगा। तो यहां पे देखो वन डिग्री अमीन में क्या हुआ है, जो आपका एल्काइल ग्रुप लगा है ये क्या प्लस आई इफेक्ट शो करेगा? एल्काइल ग्रुप कौन से इफेक्ट शो करते हैं, प्लस आई इफेक्ट शो करते हैं। तो प्लस आई करेगा तो नाइट्रोजन पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ाएगा, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ाएगा तो अब नाइट्रोजन और भी ज्यादा आतुर हो गया है अटैक करने के लिए, और भी ज्यादा बोलेगा कि हम और ज्यादा अटैक करेंगे। तो एक और मॉलिक्यूल आता है आर एक्स का, अब इस पे ये वन डिग्री अमीन है, ये रिएक्ट करता है अपने लोन पेयर्स के साथ, वन डिग्री अमीन रिएक्ट करता है लोन पेयर के साथ। और अब मैं डायरेक्ट लिख रहा हूं, ये बना लेता है आपकी two degree amine plus again H X निकल जाता है, ये क्या बन जाता है, टू डिग्री अमीन। अब देखो टू डिग्री अमीन में आपके दो एल्काइल ग्रुप आ चुके हैं, दो एल्काइल ग्रुप आ चुके हैं, तो अब ये क्या करेगा, और भी ज्यादा अटैक करना चाहेगा, और भी ज्यादा अटैक करना चाहेगा। तो देखो एक और आपका एल्काइल ग्रुप आया, सॉरी एल्काइल हैलाइड आया, और आपका ये टू डिग्री अमीन आया, टू डिग्री अमीन आया, इसने और ज्यादा अटैक करना चाहा, ये क्या बना लेता है, R three N, three degree amine बना लेता है, प्लस ऑब्वियसली एच एक्स बना लेता है, प्लस ऑब्वियसली एच एक्स बना लेता है। ठीक है, और फिर एंड में, एंड में आपका अब तीन एल्काइल ग्रुप है थ्री डिग्री अमीन के साथ, इधर और भी ज्यादा यार आपके लोन पेयर की अवेलेबिलिटी बढ़ जाती है और ये कन्वर्ट हो जाता है आर फोर एन प्लस और एक्स माइनस। इसको हम क्या बोलते थे, क्वाटरनरी, क्वाटरनरी अमोनियम, एक सेकेंड स्पेलिंग गलत हो गया, इसे उड़ाओ, quaternary ammonium, quaternary ammonium salt बोलते थे, क्वाटरनरी अमोनियम सॉल्ट बोलते थे इन्हें हम लोग, करेक्ट। ये ध्यान आ रही होगी यार आप लोगों को रिएक्शन, ये हम लोगों ने कर रखी है, ये हम लोगों ने देख रखी है, सही है। तो यहाँ से भी देखो amines बन रहे हैं, अलग अलग amines बन रहे हैं। हालांकि यार ये बहुत अच्छा मेथड नहीं है amines बनाने का, क्यों? क्योंकि इसमें मेरे पास मिक्सचर ऑफ amines आता है, जैसे वन डिग्री भी बन रहा है, टू डिग्री भी बन रहा है, थ्री डिग्री भी, और आपका क्वाटरनरी अमोनियम सॉल्ट भी बन रहा है। तो यार एक अमीन नहीं आता है इससे, ठीक है, मिक्सचर ऑफ amines आता है, तो फिर अब हमने उन्हें सेपरेट करना पड़ता है, ठीक है। तो यार बहुत अच्छा मेथड नहीं है ये amines बनाने का, क्योंकि इसमें मिक्सचर ऑफ amines मिल रहे हैं आपको, ठीक है, ठीक है। तो ये हो गया आपका आ, दूसरा तरीका। तीसरा तरीका क्या है? तीसरा तरीका है reduction, reduction of cyanides. Cyanides कौन होते हैं आपके? नाइट्राइल्स।
इनका आईयूपीएसी नेम क्या रहता है, नाइट्राइल्स रहता है। तो इनके रिडक्शन से भी आप लोग, आप लोग amines बना सकते हो। जैसे देखो ये, ये रहा आपका साइनाइड, ये रहा आपका साइनाइड, इसमें आप लोगों ने डाला रिड्यूसिंग एजेंट डाल दो, कौन कौन, एच टू निकल डाल दो यार, ऐसे डाल सकते हो, या फिर आप लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड भी डाल सकते हो, ये भी आपका रिड्यूस कर देगा, या फिर आप सोडियम अमलगम Na, Na और Hg इन दोनों के साथ mixture in presence of C two H five O H some alcohol, इस ये भी रिड्यूस कर देगा और ये किसमें बना लेगा, आपका amines बना लेगा। देखो अमीन बन चुका है, ये क्या बन गया, अमीन बन गया। ऐसे ही सिमिलरली, सिमिलरली आपका ऐसा कुछ है, जैसे देखो ये साइनाइड है, ये साइनाइड है, इसमें आपने यही डाले, कोई भी रिड्यूसिंग एजेंट डाल दो इनमें से, तो अगेन ये भी किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, आपका अमीन में कन्वर्ट हो जाएगा। देखो ठीक है यार, मैकेनिज्म नहीं देख रहे हम इसका, अब ज़्यादातर आपके मैकेनिज्म नहीं बचे हैं, लेकिन हाँ यार ये सारी आपको चीज़ें पता होनी चाहिए कि यार साइनाइड्स का अगर मैं रिडक्शन करूंगा तो amines बन जाएंगे, नाइट्रो कंपाउंड्स का रिडक्शन करा तो अमीन बन गया, ये चीज़ें आपको आइडिया होना चाहिए। ठीक है, अगर आप लोग ये रिड्यूसिंग एजेंट यूज करते हो ना, सोडियम और एच जी और C two H five O H के साथ, तो इसको बोला जाता है मेंडियस रिएक्शन। कोई पूछेगा नहीं यार आपसे, लेकिन मेरा फर्ज बनता है आप लोगों को बताने का, है ना, एज सच कोई पूछेगा नहीं, दिल पे नहीं लेना है बहुत ज्यादा, ठीक है, लेकिन बस एक बैक ऑफ the mind रखना है कि हाँ यार मेंडियस इक्वेशन ये है। ऑलराइट, तो चलो आपका रिडक्शन ऑफ साइनाइड से भी आपके amines बनते हैं। और, और कैसे बना सकते हो, और रिडक्शन कर दो किसका, अमाइड्स का, रिडक्शन ऑफ अमाइड्स, यहां से भी आप लोग आपके amines बना सकते हो। amines बना सकते हो कैसे, देखो ये R C double bond O N H two, ये चीज हमने देख भी रखी है, ये चीज हमने देख भी रखी है। जैसे लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड ले लो और सेकंड स्टेप में आप हाइड्रोलिसिस करा दो एच प्लस एच टू, तो ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, अमीन में कन्वर्ट हो जाएगा। देखो अमीन में कन्वर्ट हो गया। ये सिखाया था मैंने आप लोगों को कि यार अमाइड्स होते हैं, जैसे देखो कार्बोक्सिलिक एसिड थे, एसिड हेलाइड्स थे, आपके एनहाइड्राइड ले लो, आपके एस्टर्स ले लो, सारे के सारे किसमें जाते हैं, एल्कोहल्स में जाते हैं जब आप उन्हें रिड्यूस करते हो। लेकिन अमाइड्स एक ऐसे सब्सटेंसेस हैं जिनको आप रिड्यूस करते हो तो किसमें जाते हैं, amines में जाते हैं। किसमें जाते हैं, amines में। ठीक है, ऐसे ही देखो ये भी जैसे आपका अमाइड है, ये भी आपका अमाइड है, इसमें आप लोगों ने रिड्यूसिंग एजेंट डाल दिया तो अगेन ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, अमीन में कन्वर्ट हो जाएगा, अमीन में कन्वर्ट हो जाएगा। आ रही है बात समझ में? तो this is basically reduction of amides, reduction of amides. ठीक है, एक और रहता है यार आपका, एक और रहता है प्रोसेस गैब्रियल, गैब्रियल थैलेमाइड synthesis, Gabriel phthalimide synthesis भी आपका रहता है। आ, एक और प्रोसेस है आपके amines बनाने का, वन डिग्री amines बनते हैं इससे, वन डिग्री amines बनते हैं इससे। देखो पहले तो यार मैंने आप लोगों को ये स्ट्रक्चर पहले भी बताया था, थैलेमाइड का स्ट्रक्चर। देखो ऐसा कुछ स्ट्रक्चर रहता है इसका, ऐसा कुछ इसका स्ट्रक्चर रहता है। ये क्या है आपका, इसकी स्पेलिंग भैया हमारे लिए हमेशा से ही टफ रही है, बचपन से ही है ना, जब हम पढ़ते थे तब से ही यार इसकी स्पेलिंग हमारे लिए टफ रही है। ये थैलीमाइड, ठीक है, यस, ठीक है। तो पहले देखो इसकी रिएक्शन किसके साथ हो रही है, इसकी रिएक्शन किसके साथ होती है, पहले आप रिएक्शन कराते हो इसकी KOH के साथ। ये क्या है, बेस है। तो ये वाला यार जो हाइड्रोजन होता है ना, जो देखो जो मैं व्हाइट से मार्क कर रहा हूँ, ये वाला हाइड्रोजन, ये क्या रहता है आपका, एसिडिक रहता है, ये एसिडिक रहता है। तो ये आपका बेस के साथ रिएक्ट करता है और आपका देखो पहले ऐसा कंपाउंड बना लेगा, कुछ नहीं वो H plus की तरह जाएगा, देखो वो H plus की तरह गया और जो आपका K plus था वो उसकी जगह जुड़ गया, वो उसकी जगह जुड़ गया। तो इधर माइनस इधर K plus, ऐसे लिख दो, ठीक है। और H plus और OH माइनस ने पानी बना लिया होगा, वो तो छोड़ो, वो तो छोड़ो। फिर आप इसकी रिएक्शन कराते हो एक एल्काइल हैलाइड के साथ, इसकी रिएक्शन कराते हो एल्काइल हैलाइड के साथ, क्या बनाता है ये, जैसे आपका K plus है ना, वो X minus के साथ जुड़ जाता है, ठीक है, और ये नाइट्रोजन और R जुड़ जाते हैं यहाँ पे, और ये आपका ऐसा कुछ ये बना लेता है, ये ऐसा कुछ बना लेता है, ठीक है। फिर आप अल्टीमेटली इसकी रिएक्शन वापस KOH के साथ कराते हो एक्वस फॉर्म में, एक्वस फॉर्म में। बेसिकली देखो हुआ क्या, इस थैलेमाइड से यहाँ पे आने में कुछ नहीं हुआ है, हमने बस वो जो हाइड्रोजन था उसकी जगह कौन लगा दिया, आर ग्रुप लगा दिया हमने, आर ग्रुप लगा दिया है, कोई एल्काइल ग्रुप। अब हम क्या कर रहे हैं, KOH के साथ रिएक्शन कर रहे हैं। अब यार यहाँ पे ये बॉन्ड टूटते हैं, देखो ना यहाँ पे ये बॉन्ड टूटते हैं, ये बनाता है, ये तो सॉल्ट बना लेता है, O minus K plus C double bond O, O minus K plus, ये तो क्या बना लेता है, सॉल्ट बना लेता है। प्लस ये जो आर था ये नाइट्रोजन के साथ जुड़ के ये बना लेता है आपका आर एन एच टू। ये क्या बन चुका है आपकी, क्या बन चुकी है, वन डिग्री अमीन बन चुकी है, वन डिग्री अमीन बन चुकी है, ठीक है। तो इस प्रोसेस से हम लोग वन डिग्री amines बना सकते हैं, वन डिग्री amines बना सकते हैं। एक यार नोट यहाँ पे लिख लेना, इस पर्टिकुलर रिएक्शन के लिए ही बात कर रहे हैं कि एरोमेटिक amines, एरोमेटिक amines हम इस पर्टिकुलर रिएक्शन से नहीं बना सकते हैं, ठीक है। Aromatic amines, aromatic amines can not be, can not be produced from this method. इस मेथड से आप लोग एरोमेटिक amines को नहीं बना सकते हैं, ठीक है। क्योंकि देखो ना यार, ये हम लोगों ने आर ग्रुप जोड़ा है, यहाँ पे एक एल्काइल हैलाइड्स के साथ रिएक्शन कराया तो आर ग्रुप जोड़ा है, कोई आपका पीएच ग्रुप नहीं है, ये एरोमेटिक अमीन नहीं बना रहे हैं हम, क्या बना रहे हैं, एल्काइल, एल्काइल हैलाइड से हम बना रहे हैं, हमारी वन डिग्री amines बना रहे हैं। एरोमेटिक amines आप इस पर्टिकुलर मेथड से नहीं बना सकते हैं। ये चीज क्लियर हो गई है, ये चीज क्लियर हो गई है। तो ये आपका एक और मैन्युफैक्चरिंग हो गई Gabriel phthalimide synthesis one degree amines के लिए, और एरोमेटिक amines हम इससे नहीं बना सकते। अच्छा, और क्या मेथड है यार, और क्या मेथड है, और आपके मेथड हैं जैसे हॉफमैन ब्रोमामाइड, ये पढ़ा है हमने, हॉफमैन ब्रोमामाइड रिएक्शन, ये चीज हमने पढ़ी है, इनसे भी बनते थे आपके, इनसे भी आपके वन डिग्री amines बनते थे। कैसे करते थे, ये था आपका अमाइड, ये था आपका अमाइड, इसकी रिएक्शन कराते हो बी are to और के ओ एच के साथ, के ओ एच के साथ। ऐसे ही चाहो तो आप, आप ये भी ले सकते हो, एरोमेटिक वाला भी ले सकते हो। मैं दोनों ही चीजें आपको एक साथ ही कवर करते हुए चल रहा हूँ, ठीक है। इसके अगेन रिएक्शन कराते हो बी are to के साथ और के ओ एच के साथ, क्या बन जाते हैं, व्हाइट कलर से लिखेंगे भैया, क्या बन जाते हैं, amines बन जाते हैं। आर एन एच टू बन जाता है plus N A two C O three, है ना, ये, ये आपका N A two C O three बन रहा है प्लस एन ए बी आर बन जाता है। अच्छा, यहाँ पे के है, के है तो के टू सी ओ थ्री बना दो यार, है ना। मैं वही देख रहा था यहाँ पे कौन सा सॉल्ट हमने ले रखा है, कौन सा बेस ले रखा है, उसी हिसाब से सॉल्ट बनेंगे। तो यहाँ पे चाहो तो जैसे या तो यार वहाँ पे उस एन ए ओ एच कर देते, नहीं तो यहाँ पे आप क्या कर दो, के टू सी ओ थ्री बना दो या फिर के बी आर बना दो। पोटेशियम है ना यार, तो पोटेशियम का बना दो। एक्चुअली बेस चाहिए होता है हमें, तो बेस चाहिए होता है, तो अगर सोडियम होता तो सोडियम बन जाता आपका, ठीक है, और आपका पानी आ जाएगा, पानी आ जाएगा। ऐसे ही सिमिलरली यहाँ पे भी क्या कर दो, यहाँ पे भी क्या कर दो, वन डिग्री अमीन बना दो, यहाँ पे भी वन डिग्री ऐसे अमीन बना दो। एक सेकेंड, ये चीज यहाँ नहीं आएगी, एक, एक कार्बन एटम उड़ जाता है, है ना, ये जो आपका के टू सी ओ थ्री बनता है ना, इसमें एक कार्बन एटम आपका चले जाता है। यहाँ पे डायरेक्ट एनिलीन बन जाएगा, प्लस अगेन वही K two C O three plus K B R plus H two. देखो ना यार, एक हाइड-, एक कार्बन एटम कम है, जैसे देखो यहाँ पे आर है और आपका ये सी है, ठीक है, तो ये जो सी होता है ये आपका के टू सी ओ थ्री में चले जाता है, तो आपका जो amines बनती है ना उसमें एक कार्बन एटम कम होता है, एक कार्बन एटम क्या होता है, कम होता है, ठीक है। तो ये आपकी रिएक्शन हो गई हॉफमैन ब्रोमामाइड रिएक्शन। अब और कौन सी है, जैसे एक और आप रिडक्शन आइसोसाइनाइड्स का करो, जैसे देखो अभी अब तक हमने क्या पढ़ा था, हमने पढ़ा था रिडक्शन साइनाइड्स का, ऐसे ही आइसोसाइनाइड्स भी आपके एक फंक्शनल ग्रुप रहते हैं, उनके रिडक्शन से देखो क्या रहेगा, देखो उनसे भी आप लोग amines बना सकते हो, रिडक्शन ऑफ आइसोसाइनाइड्स, रिडक्शन ऑफ आइसोसाइनाइड्स। देखिए जैसे ये होते हैं आपके आइसोसाइनाइड, वैसे तो पता है आप लोगों को, ये होते हैं आपके आइसोसाइनाइड, ये होते हैं आइसोसाइनाइड, ठीक है। अब इसका आप लोग रिडक्शन कर रहे हो, अगेन रिड्यूसिंग एजेंट ले लो, जैसे हाइड्रोजन और निकल ले लो, या फिर लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड ले लो, तो देखो क्या बनेगा, R N H C H three, ये बनेगा। कौन सी डिग्री की अमीन बन रही है, टू डिग्री अमीन बनती है। रिडक्शन ऑफ आइसोसाइनाइड से आपकी टू डिग्री की अमीन बनती है। देखो ये रहा, इसमें आप लोगों ने डाला एच टू एंड निकल और लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड, ठीक है। इससे अगेन क्या बनेगी आपकी, टू डिग्री की अमीन बनेगी, N H C H three, कितनी, टू डिग्री की अमीन बन रही है। अरे ये बात समझ में, जब साइनाइड्स का रिडक्शन कर रहे थे तो आपकी वन डिग्री की अमीन बन रही थी, लेकिन यहाँ पे आइसोसाइनाइड्स का रिडक्शन कर रहे हो तो आपकी टू डिग्री की अमीन बन रही है, टू डिग्री की अमीन बन रही है, ठीक है। तो ये एक और यार तरीका हो गया आप लोगों के amines बनाने का, टू डिग्री बन रही है, अमीन तो है ही नहीं यार, ये एक और तरीका हो गया, ठीक है। तो यार ये आपकी सारी प्रिपरेशन है amines की, इन इन डिफरेंट डिफरेंट तरीकों से आप amines को प्रिपेयर कर सकते हो। अब क्या है आपका फिजिकल प्रॉपर्टीज, फिर हम लोग केमिकल प्रॉपर्टीज की बात करेंगे। फिजिकल प्रॉपर्टीज में सबसे पहले यार प्रॉपर प्रॉपर्टीज है ना, सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं यार आपके बॉइलिंग पॉइंट की, दो ही है यार, हम लोग बॉइलिंग पॉइंट की बात करेंगे एज वेल एज सॉल्युबिलिटी की बात करेंगे, ठीक है। सबसे पहले डिस्कस करते हैं बॉइलिंग पॉइंट को, सबसे पहले डिस्कस करते हैं आपके बॉइलिंग पॉइंट को। तो देखिए यार इनके अच्छे खासे अच्छे खासे बॉइलिंग पॉइंट होते हैं, अच्छे खासे बॉइलिंग पॉइंट होते हैं। क्यों? एक रीजन आपको पता चल गया होगा, कौन सा, हाइड्रोजन बॉन्डिंग। हाइड्रोजन बॉन्डिंग ना, जैसे देखो ये रहा आपका अमीन का कोई ग्रुप, जैसे मैंने ये अमीन का ग्रुप बना लिया, ऐसे ही सपोज करो एक और कोई आपका अमीन का ग्रुप है, जैसे ये रहा आर, इधर ये एन, इधर ये एच, इधर ये एच, तो इनके बीच में क्या रहेगी, हाइड्रोजन बॉन्डिंग रहेगी। ऐसे सिमिलरली ये वाला हाइड्रोजन भी किसी के साथ हाइड्रोजन बॉन्डिंग कर रहा होगा, ये भी कर रहा होगा, ये भी कर रहा होगा, तो देखो इनके पास हाइड्रोजन बॉन्डिंग इनकी बढ़ती जाती है, इनकी फैलते जाती है, तो they have very high boiling point due to hydrogen bonding. H bonding हो रही है, एच बॉन्डिंग हो रही है तो they have high boiling point, ये तो मैं लिख सकता हूं, they have high boiling, they have high boiling point, ठीक है। ये चीज तो हम लोग लिख सकते हैं कि they have high boiling point, correct, बहुत अच्छी बात। अब अगर हम लोग मान लो amines और एल्कोहल्स को कंपेयर करें, अगर बॉइलिंग पॉइंट में को कंपेयर करना है किसका, एल्कोहल्स का एंड amines का, तो देखो यार एल्कोहल है बोले तो आर ओ एच, यहाँ पे अमीन है तो बोले तो आर एन एच टू। तो इन जनरल अगर हम बात करें तो एल्कोहल्स का बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा होता है amines के कंपैरिजन में। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो आपकी हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो रही है, जो हाइड्रोजन अटैच्ड है वो किसके साथ अटैच्ड है, ऑक्सीजन के साथ। यहाँ पे किसके साथ अटैच्ड है, नाइट्रोजन के साथ।
तो ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव कौन है? ऑक्सीजन। तो ऑक्सीजन एक स्ट्रॉन्ग बॉन्ड बनाएगा, तो आपका बॉइलिंग पॉइंट क्या रहेगा? एल्कोहल्स का ज्यादा रहेगा, एल्कोहल्स का ज्यादा रहेगा बॉइलिंग पॉइंट। इन जनरल बात करें, इन जनरल बात करें। और अगर उधर ही यार हम लोग देखें amines में कंपेयर करें, जैसे 1 degree amine, 2 degree amine, 3 degree amine, boiling point 1 degree, 2 degree, 3 degree. तो देखो यहाँ पे, यहाँ पे देखो 1 डिग्री बनाना चाहूँ तो ये रहेगा आर एन, यहाँ पे एच, यहाँ पे एच। 2 डिग्री बनाना चाहें तो इधर आर एन, इधर आर लगा दो, इधर एक एच हो गया। और 3 डिग्री बनाना चाहें तो ये हो जाएगा 3 डिग्री, करेक्ट। और उधर ही हम बात करें हाइड्रोजन बॉन्डिंग की, तो देखो यार 1 डिग्री में आपके ऐसे दो हाइड्रोजन हैं which are capable of hydrogen bonding, दोनों के दोनों हाइड्रोजन बॉन्ड बनाएंगे बिल्कुल। 2 डिग्री में यार सिर्फ और सिर्फ एक ही है, और 3 डिग्री में तो ऐसा कोई भी नहीं है, 3 डिग्री में तो ऐसा कोई भी नहीं है। तो यार जितने ज्यादा आपके हाइड्रोजन बॉन्ड्स रहेंगे उतना ही ज्यादा क्या रहेगा, बॉइलिंग पॉइंट। तो 1 डिग्री अमीन में सबसे ज्यादा हाइड्रोजन बॉन्ड रहेंगे, क्योंकि यहाँ पे ऐसे दो हाइड्रोजन है which are capable of hydrogen bonding. यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ एक ही है, और 3 डिग्री में तो एक भी नहीं है। तो आपका बॉइलिंग पॉइंट का ऑर्डर क्या रहता है, 1 डिग्री का सबसे ज्यादा, then 2 degree, then 3 degree, ठीक है। तो ये आपकी बात हो गई बॉइलिंग पॉइंट की, ठीक है। इसका रीजन लिखना चाहो तो यार लिख सकते हो कि यहाँ पे जो 1 डिग्री का ज्यादा क्यों है, क्योंकि due to, due to extensive hydrogen bonding, जो एज बॉन्डिंग रहती है काफी एक्सटेंसिव रहती है, इसमें काफी बढ़िया रहती है, काफी फैली हुई रहती है, इसलिए आपका बॉइलिंग पॉइंट 1 डिग्री का ज्यादा रहता है। सही है, ये चीज तो क्लियर है, ठीक है। तो ये हमने बात कर ली किसकी, बॉइलिंग पॉइंट की। एक और इंपॉर्टेंट फिजिकल प्रॉपर्टी कौन सी है, सॉल्युबिलिटी। तो अब आप लोग खुद सोचो ये सॉल्युबल रहेंगे, जो आपके वाटर में सॉल्युबल रहेंगे, ये बिल्कुल रहेंगे, क्योंकि यार पोलर हाइड्रोजन बॉन्ड बना लेंगे ना, हाइड्रोजन बॉन्ड बना लेंगे। देखो सॉल्युबिलिटी की बात करें, सॉल्युबिलिटी की बात करें, ठीक है, तो पहले बात तो ये लिख दो soluble in water, soluble in water, क्योंकि ये पानी के साथ क्या बना सकते हैं, हाइड्रोजन बॉन्ड बना सकते हैं, due to formation of hydrogen bond with water, with H2, ठीक है, तो सॉल्युबल रहेगा। और हमें पता है यार, जैसे देखो ये है आर एन एच टू, तो ये वाला जो हिस्सा है, ये वाला जो हिस्सा है, ये तो क्या है, हाइड्रोफिलिक, ये तो हाइड्रोफिलिक है। ये जो आर वाला हिस्सा है ये कौन सा होता है, जैसे जो कार्बन की चेन रहती है, ये कौन सा रहता है, हाइड्रोफोबिक। तो हाइड्रोफोबिक हिस्सा अगर बढ़ता जाएगा, हाइड्रोफोबिक हिस्सा अगर बढ़ता जाएगा, जैसे देखो C S three N H two, C S three C H two N H two, hydrophobic हिस्सा बढ़ाते जा रहा हूं मैं, C S three C H two C H two N H two, तो जो आपकी सॉल्युबिलिटी रहती है, जो आपकी सॉल्युबिलिटी रहती है वो क्या करती जाती है, कम होती जाती है। हाइड्रोफोबिक हिस्सा बढ़ता जाएगा तो सॉल्युबिलिटी कम होती जाएगी। तो इन जनरल मैं क्या बोल सकता हूं, जो सॉल्युबिलिटी रहती है that is inversely proportional to molecular mass, वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल है मॉलिक्यूलर मास के, इनवर्सली प्रोपोर्शनल है वो मॉलिक्यूलर मास के, करेक्ट। ठीक है, तो सॉल्युबिलिटी का अगर हाइड्रोफोबिक हिस्सा बढ़ता जाएगा, हाइड्रोफोबिक हिस्सा बढ़ता जाएगा तो सॉल्युबिलिटी कम होती जाएगी, तो it is inversely proportional to molecular mass. ठीक है, तो ये बात कर ली फिजिकल प्रॉपर्टीज की। तो यार दो ही फिजिकल प्रॉपर्टीज हम लोग लेते हुए चलते हैं, बॉइलिंग पॉइंट और सॉल्युबिलिटी, यही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहती हैं यार। ठीक है, अब बात करते हैं केमिकल प्रॉपर्टीज कि यार ये केमिकल रिएक्शन कौन कौन सी दिखाता है, ये देखना है हमको। देखो केमिकल प्रॉपर्टीज, ठीक है, एक एक करके यार सारी चीज़ डिस्कस करते जाएंगे, ध्यान से चीज़ें समझते जाना। कुछ कुछ यार यहाँ पे टेस्ट भी आने वाले हैं, वो भी हमको डिस्कस करने हैं। ठीक है, सबसे पहले यार हम बात करते हैं इनका basic nature, basic nature of amines, basic nature of amines. ठीक है, देखो यार जो बेस होता है उसको यार हम लोग अलग अलग तरीके से डिफाइन कर सकते हैं। एक मोस्ट पॉपुलर बेस की डेफिनेशन रहती है जो लोन पेयर डोनेट करता है, जो लोन पेयर डोनेट करता है वो क्या है, बेस है, वो क्या है, बेस है। या फिर H plus acceptor, OH minus ion donor, bases कौन कौन होते हैं सब। बेस को आप कैसे डिफाइन कर सकते हो, देखो ये चीजें हमने देखी हैं। बेस को आप कैसे डिफाइन कर सकते हो, बेस को आप डिफाइन कर सकते हो जो OH माइनस डोनेट करता है तो OH माइनस आयन डोनर, या फिर जो H plus accept करता है वो, या फिर जो इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है, है ना, इलेक्ट्रॉन डोनर या फिर इलेक्ट्रॉन डोनेट करने वाला, ये सब क्या होते हैं आपके बेसिस होते हैं। ये सारे के सारे चीजें क्या होती हैं, बेसिस होते हैं। बेसिक नेचर हमको पढ़ना है amines का, amines का बेसिक नेचर पढ़ना है। तो देखो ये रहा आपका अमीन, ये रहा आपका अमीन, ठीक है। इसको आप लोगों ने पानी पानी में डाला, हमें पता है यार कोई ना कोई तो हमें सॉल्वेंट चाहिए रहता है। अगर एसिडिक बिहेवियर दिखाना है किसी सब्सटेंस को या बेसिक बिहेवियर दिखाना है किसी सब्सटेंस को तो सॉल्वेंट चाहिए होता है। सॉल्वेंट हम क्या लेते हैं, पानी लेते हैं। ये क्या होता है इसमें से, क्या होता है इसमें से आपका आ, जो ये आ, अमीन है ये H plus accept कर लेता है, H plus accept कर लेता है और किसमें कन्वर्ट हो जाता है, R N H three plus में, और पीछे से क्या रिलीज कर देता है, OH माइनस आयन। जैसे पानी है यार, H है और OH है, तो यहां से H plus चले गया तो बचा क्या, OH माइनस आयन ना। तो देखो OH माइनस आयन आ रहे हैं आपके सॉल्यूशन में, तो सॉल्यूशन क्या बनेगा, बेसिक बनेगा। सॉल्यूशन क्या बनेगा, बेसिक बनेगा। अब आपकी जो बेसिक स्ट्रेंथ होती है amines की, बेसिक स्ट्रेंथ होती है amines की, वो हम किससे डिसाइड कर सकते हैं, देखो यहां पे कर सकते हैं, basic strength, basic strength is due to, is due to lone pair availability. ये जब हम यार जीओसी पढ़ते हैं तो भी हम लोग बेसिक स्ट्रेंथ की बात करते हैं, वहां पे भी यही बोलते हैं कि जितनी ज्यादा लोन पेयर अवेलेबिलिटी रहेगी उतना ही वो अच्छे बेस की तरह काम करेगा। क्यों? क्योंकि उतना ही वो आपके इलेक्ट्रॉन्स को डोनेट कर सकता है।
जितने ज्यादा इलेक्ट्रॉन, जितने ज्यादा इलेक्ट्रॉन रहेंगे अपने पास उतने ही ज्यादा वो डोनेट कर सक-, कर सकता है, उतना ही वो बेहतर बेस रहेगा, उतना ही वो बेहतर बेस रहेगा। जैसे देखो कंपेयर करो आप amines को, जैसे ये आपका अमीन है और इसको आप कंपेयर करो अमोनिया के पास, तो देखो दोनों के पास ही क्या है, लोन पेयर है, तो दोनों ही बेस हैं, दोनों ही आपके लोन पेयर डोनेट कर सकते हैं, बेस की तरह काम कर सकते हैं। लेकिन अगर स्ट्रेंथ की बात करें हम लोग तो ज्यादा कौन रहेगा, ये रहेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो आपका आर है, जो एल्काइल ग्रुप है, ये इफेक्ट कौन सा दिखा रहा है, प्लस आई इफेक्ट दिखा रहा है। यहाँ पे ये प्लस आई इफेक्ट दिखा रहा है, तो अपने लोन, अपना जो इलेक्ट्रॉन्स है वो दे रहा है, डोनेट कर रहा है नाइट्रोजन को कि भैया ले ले तू नाइट्रोजन ले ले, तो नाइट्रोजन पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी क्या कर रही है, बढ़ रही है, बढ़ रही है, तो बेसिक स्ट्रेंथ भी बढ़ेगी, बेसिक स्ट्रेंथ भी बढ़ेगी। सही है, करेक्ट है। अब देखो ये जब आप लोग आ, बेसिक स्ट्रेंथ पढ़ते हो अपने जीओसी में, वहां पे भी यार ये चीज हम बात करते हैं। वापस मैं हम लोग यहाँ पे रिपीट कर रहा हूं कि अगर हम 1 degree, 2 degree, 3 degree amines को कंपेयर करें, बेसिक, उनकी basic strength, comparison, comparison of 1 degree, 2 degree and 3 degree amines on their basic strength, उनके बेसिक स्ट्रेंथ पे अगर हम उन्हें कंपेयर करें, किस किस को, 1 डिग्री को, 2 डिग्री को और 3 डिग्री को अगर मैं कंपेयर करूं, कंपेयर करूं तो देखो अलग-अलग फेजेस हैं आपके। जैसे यार ये कंपैरिजन चलता है आ, दो केसेस में, एक यार आपको गैस फेज का बताया जाता है और एक आपका एक्वस फेज का बताया जाता है। ठीक है, तो सबसे पहले बात करते हैं गैस फेज की। गैस फेज की बात करते हैं तो जैसे देखो पानी वानी कुछ नहीं है, सिंपल आपका डिस्क्रीट मॉलिक्यूल पड़ा है अमीन का, 1 डिग्री हो सकता है, 2 डिग्री हो सकता है, 3 डिग्री हो सकता है। तो देखो ये रहा आपका, ये रहा आपका 3 डिग्री अमीन। ठीक है, ऐसे सारे एक बार बना लेते हैं फिर अपन लोग समझते हैं। ये रहा आपका 2 डिग्री अमीन, ठीक है, और ये रहा आपका 1 डिग्री अमीन, ये रहा आपका 1 डिग्री अमीन, करेक्ट है। गैस फेज की बात कर रहे हैं, गैस फेज की बात कर रहे हैं, डिस्क्रीट मॉलिक्यूल पड़ा है। तो यार यहाँ पे 3 एल्काइल ग्रुप है, देखो लोन पेयर तो सबके पास है, पहले चलो ये बना दो, लोन पेयर तो सबके पास है। अब 3 डिग्री अमीन में 3 एल्काइल ग्रुप्स हैं, तो ये क्या करेंगे, अपने लोन पेयर डोनेट करेंगे, अपने डोन मतलब अपने लोन पेयर नाइट्रोजन की तरफ पुश करेंगे, तो नाइट्रोजन की तरफ इलेक्ट्रॉन डेंसिटी क्या कर जाएगी, बढ़ जाएगी। ऐसी 2 डिग्री अमीन में ऐसे दो ग्रुप्स हैं, दो ग्रुप्स हैं, तो वो अपनी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ाएंगे नाइट्रोजन के ऊपर, और 1 डिग्री अमीन के पास तो ऐसा आ, एक ही ग्रुप है, एक ही ग्रुप है। तो यार जितनी ज्यादा नाइट्रोजन के ऊपर लोन पेयर की अवेलेबिलिटी रहेगी उतना ही ज्यादा वो बेसिक स्ट्रेंथ रहेगा, उतना ही ज्यादा वो बेस की तरह काम करेगा। तो इधर सीधा सीधा ऑर्डर क्या आ रहा है बेस स्ट्रेंथ का, बेस स्ट्रेंथ का सीधा सीधा ऑर्डर क्या आ रहा है, थ्री डिग्री सबसे ज्यादा, then two degree, then one degree, और सबसे कम रहता है कौन, अमोनिया, क्योंकि बेचारे अमोनिया के पास तो एक भी एल्काइल ग्रुप नहीं है। वन डिग्री बोल रहा है हमारे पास एक तो है, एक तो यार हमें इलेक्ट्रॉन डेंसिटी थोड़ी बहुत दे रहा है, ठीक है। अमोनिया बोल रहा है हमारे पास एक भी नहीं है, तो हमारी बेसिक स्ट्रेंथ सबसे कम है, ठीक है। ये किस में बात कर रहे हैं, ध्यान देना, गैस फेज में बात कर रहे हैं, जब आपके इंडिविजुअल डिस्क्रीट मॉलिक्यूल से कोई पानी वानी नहीं ले रखा है, उसका केस आपको अभी नेक्स्ट में ले रहे हैं। गैस फेज में अकेला मॉलिक्यूल पड़ा है, अकेला मॉलिक्यूल पड़ा है और आप उसको ऑब्जर्व कर रहे हो, ठीक है। लेकिन अगर आपका गैस फेज आ जाता है, ठीक है, गैस आ, गैस फेज नहीं, sorry aqueous phase, gas phase तो देख लिया हमने, अगर एक्वस फेज आ जाता है तो यार चीजें चेंज हो जाती है, तो यार चीजें चेंज हो जाती है। क्यों? क्योंकि अब भैया पानी भी है यार हमारे पास, अब हमारे पास पानी भी है, तो यार यहाँ पे दो फैक्टर काम करने लग जाते हैं। कौन कौन से? एक तो यार आपका हाइड्रेशन इफेक्ट, पानी है ना यार, एक्वस फेज आ चुका है तो पानी क्या करेगा, अब हाइड्रेट कर लेगा उसको, अमीन के मॉलिक्यूल को, तो एक तो उसका इफेक्ट आ जाता है हाइड्रेशन इफेक्ट, ठीक है, और एक आ जाता है आपका स्टेरिक इफेक्ट, एक आ जाता है आपका स्टेरिक इफेक्ट। अब इन दोनों के कंबाइंड रिजल्ट से आपका बेसिक स्ट्रेंथ डिटरमाइन होती है, इन दोनों के कंबाइंड रिजल्ट से आपकी बेसिक स्ट्रेंथ डिटरमाइन होती है। देखो यार वैसे तो बेसिक स्ट्रेंथ अगर किसी भी सब्सटेंस की बेसिक स्ट्रेंथ निकालनी है तो it is a practical thing, आप ऐसे उसको घूरोगे उससे नहीं निकाल सकते आप यार। जनरली हमको क्या करने पड़ते हैं, प्रैक्टिकल्स करने पड़ते हैं अगर आपको डिफरेंट डिफरेंट कंपाउंड्स को कंपेयर करना है तो प्रैक्टिकल करने करते हैं पड़ते हैं। हालांकि अगर कोई फैक्टर पूछता है आप लोगों से कि यार एक्वस फेज में कौन कौन से फैक्टर्स पे डिपेंड करता है amines की बेसिसिटी, ठीक है, तो इन दो फैक्टर्स पे डिपेंड करता है। अब देखो जो आपके एल्काइल ग्रुप्स हैं, अमीन पे आपके एल्काइल ग्रुप लगे हुए हैं, उन पे डिपेंड करेगा अब आपका ऑर्डर क्या रहेगा। देखो अगर एल्काइल ग्रुप है, if R is C H three, alkyl group कौन से हैं, सी एच थ्री, तो बेस स्ट्रेंथ क्या हो जाती है, टू डिग्री का सबसे ज्यादा, then one degree, then three degree and then ammonia. Ammonia तो सबसे कम रहेगा ही रहेगा, लेकिन यहां पे अब देखो गड़बड़ आ रहा है, ऑर्डर ऑर्डर अलग आ रहा है। क्यों? क्योंकि ये दो फैक्टर भी अब काम करने लग जाते हैं, steric as well as hydration. तो अगर आर जो एल्काइल ग्रुप है वो आपका सी एच थ्री है तो ये ऑर्डर है, लेकिन अगर आप एल्काइल ग्रुप को थोड़ा सा बढ़ा देते हो, जैसे सी टू एच फाइव बढ़ा दिया, नेक्स्ट मैंने एल्काइल ग्रुप ले लिया, तो आपका ऑर्डर क्या आ जाता है, two degree, then three degree, then one degree and then ammonia. तो यहां पे वन डिग्री और थ्री डिग्री अपनी पोजीशन एक्सचेंज कर लेते हैं। तो ये चीज हमें ध्यान रखनी है, ठीक है। अगर आपका एल्काइल ग्रुप मिथाइल है तो आपकी ये है ऑर्डर, और अगर उसी की जगह ही आपने इथाइल ले रखा है तो आपका कुछ और ऑर्डर है, तो आपका कुछ और ऑर्डर है। तो यार इस चीज को हमको ध्यान रखना है। और कोई अगर फैक्टर्स पूछ ले तो भैया ये रहे फैक्टर, कौन कौन से, hydration as well as steric effect, hydration as well as steric effect, सही है।
ये चीज क्लियर है, ठीक है। तो ये एक बेसिक स्ट्रेंथ का आइडिया लिया। अच्छा, अगर आपसे ये पूछ ले कि आपको बेस स्ट्रेंथ बतानी है, आप ऑब्वियसली आपको कंपेयर बेस स्ट्रेंथ, चलो दो एग्जाम्पल करा देता हूँ कंपेयर बेस स्ट्रेंथ। वैसे तो यार हमने जीओसी में देखा है, लेकिन फिर भी हम इधर देख लेते हैं। देखो कंपेयर बेस स्ट्रेंथ, तो जैसे अगर सपोज करो ये दे रखा है आपको, बताइएगा, है ना, इधर एन एच टू और इधर आर एन एच टू, इन दोनों को कंपेयर कर दो यार एक बार, और ये वाला सेकंड एग्जाम्पल भी कर दीजिए। ऐसे क्वेश्चंस करे हैं हमने, तो एक बार आप लोग भी इन्हें ट्राई करो। चलिए ये रहा, ठीक है। चलिए ये दो एग्जाम्पल हैं, ये दो कर दो यार, तब तक जल ग्रहण करते हैं हम। क्या करना है, कंपेयर बेस स्ट्रेंथ। तो बेसिकली आपको लोन पेयर अवेलेबिलिटी देख लो, जो नाइट्रोजन है अगर आप उधर लोन पेयर ज्यादा है तो बेस स्ट्रेंथ भी ज्यादा रहेगी, कम है तो बेस स्ट्रेंथ भी कम रहेगी। सीधी सीधी बात है, सीधी सीधी बात है। देखो यार यहाँ पे जो आपका लोन पेयर है, यहाँ पे जो लोन पेयर है ये कहाँ जा रहा है, रेजोनेंस में जा रहा है। देख लो यार ये कहाँ जा रहा है, रेजोनेंस में जा रहा है। रेजोनेंस में जा रहा है तो क्या हो रहा है, डीलोकलाइज हो रहा है, फैल रहा है, डीलोकलाइज हो रहा है, फैल रहा है, तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी क्या हो रही है, कम हो रही है। एक जगह कॉन्सेंट्रेटेड नहीं है, एक जगह कॉन्सेंट्रेटेड नहीं है, वो फैल रही है, तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम हो रही है। और यहाँ पे तो यार ऐसा कुछ केस है ही नहीं रेजोनेंस का, यहाँ पे तो बल्कि बल्कि आपका जो आर है वो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ाएगा, तो बेस स्ट्रेंथ यहाँ पे बढ़ेगी, तो ऑर्डर क्या आएगा आपका, ये आएगा। सही है क्या, सही है, यहाँ तक चीज सही है। अब जरा इसका बता दो यार, इसका बता दो। यहाँ पे देखो आपको इफेक्ट देखने हैं ग्रुप्स के, तो ये जो सी एस थ्री है क्या इफेक्ट रहता है इसका, इसका इफेक्ट रहता है plus H as well as plus I. तो इलेक्ट्रॉन डोनेट कर रहा है, इलेक्ट्रॉन डोनेट कर रहा है तो नाइट्रोजन पे लोन पेयर की डेंसिटी बढ़ाएगा। देखो यार ये वाला भी लोन पेयर, ये वाला भी लोन पेयर और ये वाला भी लोन पेयर, तीनों यार रेजोनेंस में तो जा ही रहे हैं, तीनों रेजोनेंस में जा रहे हैं, तो ये फैक्टर तो नलिफाई हो गया ना यार तीनों को कंपेयर करने के लिए। हम लोगों को क्या लेना है, डिफरेंशिएटिंग फैक्टर लेना है। तो तीनों लोन पेयर में तीनों रेजोनेंस में जा रहे हैं, जो तीनों लोन पेयर हैं वो रेजोनेंस में जा रहे हैं, वो तो ठीक है, वो तो अलग बात है, लेकिन आपका ये जो सी एस थ्री ये क्या दिखा रहा है, प्लस एच और प्लस आई, इलेक्ट्रॉन डोनेट कर रहा है, इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी नाइट्रोजन पे बढ़ाएगा, तो बेसिक स्ट्रेंथ भी बढ़ाएगा। लेकिन ये एनओ टू ग्रुप, ये बदमाश ग्रुप है यार, ये बदमाश ग्रुप है, बदमाश बोले तो माइनस are है, माइनस आई है भैया, ये तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी खींच लेगा, this is electron withdrawing group, तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम कर देगा तो बेसिक स्ट्रेंथ भी कम कर देगा। ठीक है, तो ऑर्डर क्या आ रहा है, ये आ रहा है, करी है यार ये सारी बातें करी हैं। ठीक है, यही होता है यार, एक एक चीज दो दो तीन तीन चार चार बार पढ़ा देंगे भैया, फिर बताओ दिमाग से कैसे निकलेगी, निकलेगी नहीं, फिट हो जाएगी अंदर।
ठीक है। तो बस यही शर्त क्या होती है यार, शर्त यही होती है कि यार आप लोग देखो तो सही है, जो पढ़ाया जा रहा है इतनी मेहनत से उसको यार यूटिलाइज तो करिए, यूटिलाइज कर ही नहीं रहे हैं तो फिर तो मजे की बात नहीं है, है ना। तो जो आपको पढ़ाया जा रहा है उसको बहुत ध्यान से पढ़ा करो, lectures are very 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 important, ठीक है। तो ये हम लोगों ने यार बेसिक स्ट्रेंथ की बात कर ली डिटेल में, यार मैंने आप लोगों को एक एक चीज वापस कवर करवा दी है, एक बस फेस का ध्यान रख लेना, बाकी चीजें तो ठीक है, बाकी चीजें तो आपका बेसिक अंडरस्टैंडिंग है। ऑलराइट, चलो नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट जैसे आपकी केमिकल प्रॉपर्टी रहती है अल्काइलेशन, ये हमने देखा था अभी अभी, वापस एक बार आपको दिखा देता हूँ। अल्काइलेशन, अल्काइलेशन जैसे आपका अमीन है, जैसे ये आर एन एच टू है, अमीन है, ये आपका एल्काइल हैलाइड के साथ रिएक्ट करता है, आर एक्स ले लेते हैं, ये आपका एल्काइल हैलाइड के साथ रिएक्ट करता है, ये आर एक्स ले लेते हैं। यहाँ पे क्या है लोन पेयर, यहाँ पे डेल पॉजिटिव है, यहाँ पे डेल नेगेटिव है, ये इसको अटैक कर लेता है। ये भी अभी हमने देखा था प्रिपरेशन में देखा था, क्या हो जाता है आपका are to N H बन जाते हैं, बेसिकली वन डिग्री अमीन से टू डिग्री अमीन बन जाता है, टू डिग्री अमीन बन जाता है। फिर ये टू डिग्री अमीन वापस एच एक्स पे रिएक्ट करता है, एच एक्स नहीं है आर एक्स है, एल्काइल हैलाइड है ना, वापस ये एल्काइल हैलाइड पे रिएक्ट करता है और ये क्या बना लेता है, ये जो लोन पेयर है यहाँ पे अटैक करते हैं, क्या बना लेता है, थ्री डिग्री अमीन बना लेता है, ठीक है, थ्री डिग्री अमीन बना लेता है। एंड अल्टीमेटली फिर ये भी आपका आर एक्स पे रिएक्ट करता है और ये बना लेता है आपका R four N plus X minus. ये क्या है आपका quaternary ammonium, quaternary ammonium salt भी ये बना लेता है, क्वाटरनरी अमोनियम सॉल्ट भी ये बना लेता है, ठीक है। ये हम लोगों ने देखा ही था, amines फटाफट फटाफट रिएक्ट करते हैं और इनकी रिएक्टिविटी हर स्टेज पे बढ़ती जाती है। क्यों? क्योंकि अटैक, अटैक कौन कर रहा है, ये लोन पेयर अटैक कर रहे हैं। तो जैसे जैसे आपके एल्काइल ग्रुप लगते जाते हैं तो वो अपने वो अपने इलेक्ट्रॉन्स और देते जाएंगे अपने नाइट्रोजन को, तो नाइट्रोजन पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ती जाती है, तो रिएक्टिविटी भी बढ़ती जाती है। इसलिए यार हम कहीं पे भी बीच में इस रिएक्शन को नहीं रोक पाते हैं, क्योंकि हर स्टेप पहले वाले स्टेप से फास्ट हो रहा है यार, हर स्टेप की रिएक्टिविटी पहले वाले स्टेप से ज्यादा है। देखो यार यहां पे ये आर एन एच टू है पहले वाले में, ठीक है, दूसरे में क्या बन गया, ये are to N H बन गया। तो यहां पे एल्काइल ग्रुप अपने इलेक्ट्रॉन दे रहा है इस नाइट्रोजन को, तो नाइट्रोजन पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ रही है, लेकिन यहाँ पे दो आपके ऐसे एल्काइल ग्रुप है, तो यहाँ पे और भी ज्यादा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ रही है, तो ये और भी तेजी से अटैक करेगा। तो इसीलिए यार हम इस पर्टिकुलर रिएक्शन को बीच में कहीं पे भी नहीं रोक पाते हैं। इसलिए हमारे पास क्या आता है, अगेन मिक्सचर ऑफ amines आता है, है ना। इसको हम बोल सकते हैं again mixture of mixture of amines आपके प्रोड्यूस होते हैं।
ठीक है, चलिए चलिए, तो ये हो गया आपका एल्काइलेशन। एक और आपका रहता है असाइलेशन, एक और आपका रहता है असाइलेशन। अब इसमें क्या होता है, ये हमने रिएक्शन देख रखी है, अभी देखना आपको समझ में आएगा। जैसे देखो ये है आपका, येलो से लिखते हैं, जैसे आपका ये है आर एन एच टू, ठीक है। इसकी सपोज करो आप रिएक्शन करा रहे हो एसिड, एसिड क्लोराइड से, एसिड क्लोराइड से। देखो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे क्या होगा, ये हाइड्रोजन निकलेगा और ये आपका क्लोरीन निकलेगा। तो देखो क्या बनाएगा आपका R N H C double bond O C H three, ये बन गया, प्लस एच सी एल बन गया होगा, लिख दो चलो, प्लस एच सी एल बन गया होगा। ये किसी भी हम बेस के प्रेजेंस में करते हैं, जैसे सपोज करो पिरीडीन ले लिया है, जैसे सपोज करो पिरीडीन ले लिया, तो ये रिएक्शन समझ गए हो ना आप क्या करने वाले हैं। जैसे ये आर, जब इसको सेपरेट करके लिखूं तो सपोज करो मैंने ऐसे सेपरेट करके लिख दिया। अब सपोज करो इसका एनहाइड्राइड के साथ रिएक्शन करा रहे हैं, ये देखो ये एनहाइड्राइड ले लिया, ये एनहाइड्राइड ले लिया, क्या करो यहां से और इसको ऐसे तोड़ दो, इसको ऐसे यहां से तोड़ दो, तो देखो ये क्या बनेगा, आर ये N H C double bond O C S three plus C S three C double bond O O H, ये बन गया है, ये बन गया है, ठीक है। तो ये क्या हो गया, बेसिकली असाइलेशन हो गया। ये यार हम लोगों ने अमाइड्स में भी देखी थी, जब एसिड डेरिवेटिव्स पढ़ रहे थे तो ऐसी ही टाइप की रिएक्शन आपकी अमाइड्स में भी देखी थी। तो देखो जैसे ये है आपका, सपोज करो ये है, ये है, है ना। अब तो समझ गए होंगे क्या करने वाले हैं यार, हम क्या करने वाले हैं, यहाँ से हाइड्रोजन निकालना है, यहाँ से क्लोरीन निकालना है यार। देखो क्या बनेगा, R N H C double bond O, ऐसा कुछ, ये आ जाएगा आपका, ये आ जाएगा, ठीक है। इस रिएक्शन को बेंजोइलेशन भी बोला जाता है, बेंजोइलेशन भी बोला जाता है, क्योंकि देखो ये पीएच ग्रुप लग रहा है, एक बेंजीन टाइप का ग्रुप लग रहा है, तो इसको हम क्या बोल रहे हैं, बेंजोइलेशन भी इसको बोला जाता है। तो देखो एल्काइलेशन कब था, एल्काइलेशन कब था, जब आप एल्काइल हैलाइड के साथ रिएक्शन करा रहे थे, और असाइलेशन जब आप सी डबल बॉन्ड ओ मतलब एसिड डेरिवेटिव्स के साथ, एसिड डेरिवेटिव्स के साथ रिएक्शन करा रहे हो तो, ठीक है। तो ये आपका हो गया आपकी fourth chemical property, fourth chemical property, ठीक है। और कौन सी है, और है आपकी कार्बिल अमीन रिएक्शन। अब ये टेस्ट है, ये बेसिकली टेस्ट भी है। जैसे यार आपको पता करना है कि यार जो आपका कंपाउंड है whether it is a one degree amine, two degree amine, three degree amine, तो यार कुछ टेस्ट होते हैं, कुछ टेस्ट होते हैं। तो एक टेस्ट है आपका कार्बिल अमीन रिएक्शन या फिर कार्बिल अमीन टेस्ट। इसमें देखो जैसे आपने लिया R N H two, R N H two लिया, ठीक है। ये क्या है, वन डिग्री की अमीन है, वन डिग्री की अमीन। ऐसे ही चाहो तो ये भी ले सकते हो, ये ले सकते हो, जैसे ये भी, ये भी क्या है, वन डिग्री की अमीन ही है ये भी। देखो ना यार नाइट्रोजन के साथ कौन है, दो हाइड्रोजन है, तो दो हाइड्रोजन है बोले तो वन डिग्री अमीन है। बस यार ऊपर मैंने आर ग्रुप लिया है तो बोले तो एलिफैटिक लिया है, ठीक है, नीचे मैंने एक एरोमेटिक बेंजीन रिंग के साथ जोड़ा है, तो ये कौन है, वन डिग्री, लेकिन एरोमेटिक है। और ऊपर वाला कौन है, एलिफैटिक है। कोई सा भी ले लो, कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। इसकी रिएक्शन कराओ क्लोरोफॉर्म के साथ, C H C L three and in some basic conditions, और ये लेते हो आप एल्कोहलिक। ठीक है, ऐसे ही इसकी भी क्लोरोफॉर्म और in some basic conditions, again alcoholic form, again alcoholic form. तो देखो क्या बनते हैं आपके आइसोसाइनाइड्स बनते हैं, येलो कलर ऑरेंज कलर ले लेते हैं ना, आपके आइसोसाइनाइड्स बनते हैं, R N double bond C, ये, ये ऐसे ही यहां पे भी आपका ये आइसोसाइनाइड बनेगा। ये कौन है आपका, आइसोसाइनाइड। ये भी कौन है, आइसोसाइनाइड। इनकी जो स्मेल होती है, इनकी जो स्मेल होती है वो होती काफी गंदी स्मेल होती है यार इनके ना, फाउल स्मेल बोलते हैं इसे, हम लोग बोलते हैं फाउल स्मेल आइसोसाइनाइड्स की। आइसोसाइनाइड्स की जो स्मेल बनती है काफी गंदी स्मेल बनती है। जैसे यार कुछ कुछ आप लोगों केमिकल केमिस्ट्री में अगर लैब केमिस्ट्री लैब में अगर यार कुछ कुछ अपने टेस्ट करे होंगे तो वहां से कुछ कुछ गैसेस तो ऐसे निकलती हैं भाई साहब, पूरा केमिस्ट्री लैब खाली हो जाता है, राइट। तो वैसी सी ही कुछ उसमें स्मेल है। आइसोसाइनाइड काफी फाउल स्मेलिंग का कंपाउंड रहता है, प्लस साथ साथ यार केसीएल पानी बनता है, उसको छोड़ो, हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या है ये आइसोसाइनाइड, आइसोसाइनाइड इंपॉर्टेंट है। अब ये टेस्ट कैसे है, क्योंकि यार ये जो टेस्ट है केवल और केवल वन डिग्री अमीन ही देते हैं। वन डिग्री एलिफैटिक हो तो भी देगा, वन डिग्री एरोमेटिक हो तो भी देगा, टू डिग्री और थ्री डिग्री अमीन नहीं देते हैं। तो अगर आपको क्लासीफाई करना है, आपको पता करना है कि यार whether your compound is one degree amine और नॉट, तो आप ये कार्बिल अमीन ना टेस्ट करा सकते हो। ये कौन देते हैं, सिर्फ और सिर्फ वन डिग्री amines ही देते हैं। तो देखो यहाँ पे लिख देता हूं मैं, only one degree amines give this test, give this test. सिर्फ और सिर्फ वन डिग्री अमीन ही ये टेस्ट देते हैं। टू डिग्री और three degree, two degree and three degree amines do not give this test, do not give this test. ये टेस्ट नहीं देते हैं, केवल और केवल वन डिग्री अमीन ही ये टेस्ट देते हैं। ठीक है, काफी यार स्मेली कंपाउंड होता है, तो उससे आप पता लगा सकते हो कि यार whether your compound is one degree amine और not. This is your fourth reaction, this is your fourth reaction. अब बात करते हैं नेक्स्ट रिएक्शन की, अब बात करते हैं नेक्स्ट रिएक्शन की, reaction with nitrous acid. Nitrous acid कौन होता है nitrous acid, H N O two. Nitrous acid के साथ अगर amines की आप रिएक्शन करवा रहे हो तो क्या होती है, जैसे ये रहा यार आपका आर एन एच टू। अब देखो नाइट्रस एसिड को या तो यार डायरेक्ट देखो नाइट्रस एसिड लिखा हुआ एच एन ओ टू, या फिर इसको क्या होता है ऐसे भी लिख सकते हैं N A N O two plus H C L भी लिखा जा सकता है।
ये लिखा हुआ हो तो भी इसका मतलब क्या है, नाइट्रस एसिड बनता है। ये लिखा हुआ हो तो ये तो नाइट्रस एसिड है ही, कुछ भी दे सकता है, इसकी जगह ये कुछ भी दे सकता है, चल जाएगा। क्या बनते हैं इसमें, डाइजोनियम सॉल्ट्स बनते हैं। जैसे ये बनता है R N two plus C L minus, ये डाइजोनियम सॉल्ट बनते हैं। इस डाइजोनियम सॉल्ट की तो यार हमको बहुत सारी रिएक्शंस देखनी है। मैंने बताया था स्टार्टिंग में यार कौन कौन क्या क्या हमको पढ़ना है इस पर्टिकुलर चैप्टर में। नाइट्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड्स में amines पढ़ने हैं, डाइजोनियम सॉल्ट पढ़ने हैं, साइनाइड्स पढ़ने हैं और नाइट्रो कंपाउंड्स पढ़ने हैं। तो अभी तो हम amines पढ़ रहे हैं, लेकिन ये जो डाइजोनियम सॉल्ट बना है ये है आपका डाइजोनियम सॉल्ट। इसके बारे में भी हमको डाइजोनियम, डाइजोनियम, डाइजोनियम सॉल्ट, ठीक है, डाइजोनियम सॉल्ट, इसके बारे में भी हमको चीज़ें पढ़नी है। हाँ यार, आपके भैया की स्पेलिंग्स थोड़ी सी गड़बड़ है। जैसे इसमें एक रिएक्शन मैं बता दूं, जैसे आप पानी इसका हाइड्रोलिसिस कराते हो तो यहाँ पे क्या बन जाता है, अल्कोहल बन जाता है, ठीक है, प्लस आपके जो N to है ना, एन टू गैस उड़ जाती है और एच सी एल बन जाता है, ठीक है। ये एक रिएक्शन लिखी है मैंने, सिर्फ एक रिएक्शन लिखी है, इसकी बहुत सारी रिएक्शंस आएंगी, आएंगी तब देखेंगे यार, आएंगी तब देखेंगे, ठीक है, अभी तो लोड नहीं लेना है। ऑलराइट, चलो नेक्स्ट केमिकल प्रॉपर्टी देखो। नेक्स्ट केमिकल प्रॉपर्टी है हिंसबर्ग टेस्ट। हिंसबर्ग टेस्ट, ये भी यार टेस्ट है, ये भी टेस्ट है आपके amines को क्लासिफाई करने का। यार वन डिग्री अमीन है, टू डिग्री अमीन है, थ्री डिग्री अमीन है, ये भी एक टेस्ट है। देखना यार, बहुत ध्यान से समझना, बड़े प्यार से आराम से समझ में आ जाएगा। आपका सपोज करो ये कोई कंपाउंड है S O two C L, ये कोई कंपाउंड है, इसका नाम है बेंजीन सल्फोनिल क्लोराइड, ठीक है। इसको यार हिंसबर्ग रिएजेंट भी बोलते हैं, हिंसबर्ग रिएजेंट भी इसे बोलते हैं। ये करता क्या है, देखो ये करता क्या है, इस टेस्ट में होता क्या है, इस टेस्ट में सपोज करो पहले आपने रिएक्शन कराई वन डिग्री अमीन के साथ, आपने रिएक्शन कराई वन डिग्री अमीन के साथ, this is one degree amine, this is one degree amine. देखो इसमें क्या बनता है, व्हाइट कलर ही लेते हैं, देखो इसमें क्या बनता है आपका, ऐसा कुछ आपका कंपाउंड बनता है। ये जो बेंजीन सल्फ्यू सल्फोनिल क्लोराइड है ये रिएक्ट करता है, ये बना लेता है आपका एस ओ टू, इधर ये N H C H three, C H three यहाँ पे आ गया ये, ठीक है बिल्कुल। और अब देखो अब क्या होता है, ये वाला जो आपका हाइड्रोजन है, ये वाला जो आपका हाइड्रोजन है ना, ये क्या रहता है, एसिडिक रहता है। ये क्या रहता है, एसिडिक रहता है। ये क्या रहता है, एसिडिक। अब देखो यार, देखो आपको अब इसकी, इसकी पर्टिकुलर, इस वाले पर्टिकुलर कंपाउंड की आप रिएक्शन कराते हो के ओ एच के साथ, तो देखो यार हमारे पास एक एसिडिक हाइड्रोजन है, अब उसकी मैं किसके साथ रिएक्शन करा रहा हूँ, बेस के साथ। के ओ एच क्या है, एक बेस है, के ओ एच क्या है, बेस, तो एसिड प्लस बेस रिएक्शन हो जाएगी तो क्या बन जाएगा, सॉल्ट बन जाएगा। तो देखो ऐसा कुछ बन जाता है आपका, देखना देखना ऐसा कुछ, यहाँ पे ये SO2, यहाँ पे N पे माइनस चार्ज आ जाता है क्योंकि हाइड्रोजन निकल चुका है H प्लस, और ये रहा CH3, और वो H प्लस है ना, H प्लस, और उसको बैलेंस करने के लिए क्या क्या आ जाता है, K प्लस आ जाता है। बेसिकली मैं यहाँ क्या बोलना चाह रहा हूँ, ये जो कंपाउंड है ये क्या हो जाता है, सॉल्यूबल हो जाता है, मतलब KOH के साथ रिएक्ट कर सकता है, KOH के साथ रिएक्ट कर सकता है। देखो आपके पास कौन था, बेंजीन सल्फ्यूनिल क्लोराइड था, आपने वन डिग्री के साथ अमीन कराया तो आपके पास एक एसिडिक हाइड्रोजन बचा, एक, एक एसिडिक हाइड्रोजन की आपने KOH के साथ रिएक्शन कराई तो वो रिएक्शन हो गई, कंपाउंड क्या हो गया, सॉल्यूबल हो गया। लेकिन उधर ही यार अगर आप ये सपोज करो यही लेते, हिंसबर्ग रिएजेंट ही लेते, देखना, और टू डिग्री अमीन डालते, क्या डाला, टू डिग्री अमीन डाला, जैसे सपोज करो ये डाला C S three N H C S three, ये डाला, कौन सा है, टू डिग्री का अमीन डाला, टू डिग्री का अमीन डाला, तो देखो यहाँ पे ये क्या बनेगा, देखना ध्यान से, अभी अभी टेस्ट समझ में आ जाएगा आपको। ये रहा SO2, ये रहा N, ये रहा सी एस थ्री, ये रहा सी एस थ्री। अब बताओ यार यहाँ पे कोई एसिडिक हाइड्रोजन है क्या, नाइट्रोजन के साथ कोई सा भी हाइड्रोजन लगा हुआ है क्या, नहीं, कोई सा भी हाइड्रोजन नहीं लगा हुआ, तो यहाँ पे एसिडिक हाइड्रोजन नहीं है। तो अगर आप इसकी, इसकी KOH के साथ रिएक्शन कराना चाहोगे तो रिएक्शन हो पाएगी क्या, नहीं, रिएक्शन होती है एसिड और बेस की। तो अब टू डिग्री अमीन के साथ कराया तो जो ये बना इसके साथ, इसके पास यार है ही नहीं एसिडिक हाइड्रोजन, तो ये KOH के साथ रिएक्ट नहीं करेगा, तो it is what, insoluble, it is what, insoluble, यहाँ पे ये सॉल्यूबल नहीं होगा। तो वन डिग्री और टू डिग्री को क्लासिफाई कर लिया आपने, सेपरेट कर लिया ना यार आपने। देखो ना आपका जो ये कंपाउंड बना उसमें अगर आपने KOH डाला तो सब्सटेंस अगर सॉल्यूबल हो गया तो आपका वन डिग्री है, सॉल्यूबल नहीं हुआ तो आपका टू डिग्री है। और जैसे अगर सपोज करो आप थ्री डिग्री के साथ रिएक्शन कराते हो SO2Cl, वही देखो यही ले रहे हैं, हिंसबर्ग रिएजेंट ही ले रहे हैं, इसकी आपने सपोज करो थ्री डिग्री अमीन के साथ रिएक्शन कराई, ले लो कोई सा भी थ्री डिग्री अमीन, यही ले लेते हैं, this is C S three C S three और यहाँ पे भी C S three, three degree amine लिया तो यहाँ पे नो रिएक्शन, ये पहले में ही रिएक्शन नहीं कर पाएगा क्योंकि इसके पास तो एक भी हाइड्रोजन नहीं है, एक भी हाइड्रोजन नहीं है तो ये रिएक्शन ही नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो सेपरेट कर लिया ना यार आपने one degree two degree three degree amines को अगर आप हिंसबर्ग रिएजेंट के साथ रिएक्शन कराते हो तो देखो वन डिग्री रिएक्ट कर जाएगा बिल्कुल, फिर KOH के साथ सॉल्यूबल भी हो जाएगा, टू डिग्री रिएक्ट तो कर जाएगा लेकिन KOH के साथ सॉल्यूबल नहीं होगा, और थ्री डिग्री बोल रहा है भैया हम तो रिएक्ट ही नहीं करते हैं, बाद में जाओ, हम तो रिएक्ट ही नहीं करते हैं। तो आप इससे पता लगा सकते हो your compound is whether one degree और टू डिग्री और थ्री डिग्री। क्लियर है? अब देखो जैसे आपका ये जो सेकंड स्टेप में बने हैं ना, जो ये जो आपका ये वाला जो बना है सेकंड स्टेप में, इस पे अगर आप पानी डालते हो तो आपके पास वापस हिंसबर्ग रिएजेंट और आपकी अमीन आ जाती है। हिंसबर्ग रिएजेंट का कन्वर्ट हो जाता है ये सल्फोनिक एसिड में। अगर आप इसमें पानी डालते हो तो ये आपका SO3H बना लेता है सल्फोनिक एसिड, प्लस आपकी अमीन वापस रीजनरेट हो जाती है। ये एक एडिशनल रिएक्शन है। ऐसे ही सिमिलरली अगेन आप इस पे भी, इस पे भी अगर आप पानी डालते हो, H2O डाल रहे हो, हाइड्रोलिसिस कर रहे हैं, हाइड्रोलिसिस कर रहे हैं, तो अगेन आपको क्या हो जाता है, आपको सल्फोनिक एसिड मिल जाता है। देखो SO3H plus आपको आपकी अमीन भी मिल जाती है, C S three twice N H, amine मिल जाती है, ठीक है। लेकिन टेस्ट तो क्या है, जैसे आपने हिंसबर्ग रिएजेंट का वन डिग्री अमीन के साथ कराया तो जो भी बना उसका अगर KOH के साथ रिएक्शन कराया तो वो सॉल्यूबल आ गया तो it means one degree amine थी, इनसॉल्यूबल आ गया तो it means it is two degree amine. और रिएक्शन ही नहीं हो रही है, रिएक्शन ही नहीं हो रही है तो it means it is what, three degree amine, it means it is what, three degree amine, ठीक है, क्लियर है। तो ये आपकी एक, एक और रिएक्शन हो गई जो टेस्ट हो चुका है, हिंसबर्ग टेस्ट। दो टेस्ट आ चुके हैं, एक आपका कार्बिल अमीन टेस्ट जो वन डिग्री अमीन से देते हैं, टू डिग्री थ्री डिग्री नहीं देते, और हिंसबर्ग टेस्ट जो कि आप और फर्दर क्लासीफाई कर सकते हो whether your compound is one degree amine और टू डिग्री अमीन और थ्री डिग्री अमीन, ठीक है, और ज्यादा फर्दर क्लासिफिकेशन के लिए, ठीक है। अब देखो और कौन सी रिएक्शन बची है, और बची है आपकी इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन। ये हमने बहुत बार करा है, वापस करेंगे यार, बिल्कुल करेंगे। इलेक्ट्रोफिलिक, इसमें थोड़ी सी अलग चीजें भी हैं, वो देख लीजिए आप। Electrophilic aromatic substitution, electrophilic aromatic substitution हमको करना है। देखो कौन है, ये भैया हैं आपके, देखो ये भैया हैं, है ना, बहुत अच्छे। यहाँ पे कौन है, नाइट्रोजन है। यहाँ पे कौन है आपके, लोन पेयर है। ये लोन पेयर देगा, डोनेट करेगा। ये लोन पेयर कहाँ जाएँगे भैया, रेजोनेंस में जाएँगे ना यार। रेजोनेंस में जाएँगे तो यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है बेंजीन पे वो बढ़ेगी। इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ती है तो इलेक्ट्रोफाइल जल्दी अटैक करता है, तो it means it is, it means it is activating group, it means it is what, activating group. ये कौन है, एक्टिवेटिंग ग्रुप है, एक्टिवेटिंग ग्रुप है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन डेंसिटी क्या कर रहा है, बेंजीन पे बढ़ा रहा है, एक्टिवेट कर रहा है रिंग को टुवर्ड्स इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन, ठीक है। और कौन कौन से ग्रुप पे, कौन कौन सी पोजीशन पे रेजोनेंस होएगा, ऑर्थो और पैरा पे। ऑर्थो और पैरा पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा रहेगी, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा रहेगी तो आपके ऑर्थो और पैरा डायरेक्टिंग हो जाएगा ये group, correct. This is ortho and para directing, ये चीज तो सही है।
ऑर्थो और पैरा डायरेक्टिंग हो चुका है, ऑर्थो और पैरा डायरेक्टिंग हो चुका है, ठीक है। अच्छा, अब देखो अलग-अलग तरीके की हमको रिएक्शन देखनी है। पहले हम बात करते हैं हेलोजिनेशन का। आपको हेलोजन ऐड करना है, आपको हेलोजन ऐड करना है, ठीक है। इस पे देखो व्हाइट कलर ले लेते हैं, देखिए ये रहा यार आपका, ये रहा आपका NH2, ठीक है, ये रहा आपका, आ, एनिलीन, ठीक है। इस पे आप रिएक्शन करा रहे हो, हेलोजनेशन बोले तो ब्रोमीन कराया, सपोज करो आपने ब्रोमीन की एडिशन कराई, तो होता क्या है वाटर के प्रेजेंस में, इसे हम लोग यार ब्रोमीन वाटर भी लिखा हुआ मिल सकता है आपको कहीं पे, ब्रोमीन वाटर भी लिखा हुआ मिल सकता है। होता क्या है, जैसे ये आपका NH2 है और ब्रोमीन वाटर के साथ रिएक्शन करता है, तो आपका तीनों पोजीशन पे, इधर ऑर्थो, ये भी ऑर्थो और ये पैरा, तीनों पोजीशन पे ब्रोमीन जाके ऐड हो जाता है, and this forms a white PPT, this forms a white PPT, ठीक है। तो ये भी एक तरीके से टेस्ट की तरह काम आता है कि अगर आपको चेक करना है whether compound is aniline और नॉट, तो ब्रोमीन वाटर के साथ रिएक्शन कराओ, अगर व्हाइट पीपीटी आ रहा है तो it means it is aniline, ठीक है। तो यहाँ पे तो यार देखो आपका जो ब्रोमीन थे, तीन तीन ब्रोमीन ऐड हो गए। जरूरी है कि यार हमेशा हम लोगों को तीन ही ब्रोमीन ऐड कराने, ऐसा तो कुछ जरूरी नहीं है। हम लोग सपोज करो मोनोब्रोमो कंपाउंड लेना चाहें कि यार एक ही ब्रोमीन जाके ऐड करे, एक ही ब्रोमीन जाके ऐड करे, तो टू गेट मोनोब्रोमो कंपाउंड आपका, आपका सिर्फ और सिर्फ एक ही ब्रोमीन जाके ऐड करे, एक ही ब्रोमीन जाके ऐड करे। तो देखो पहले आपको क्या करना होता है, जैसे ये है, देखो जैसे ये था आपका एनिलीन, इस पे आप यार इसको पहले आप क्या करते हो, इसको कवर करते हो। बेसिकली एक, एक कवरिंग रिएक्शन भी होती है, आप इस NH2 group को कवर करते हो किसके, सपोज करो मैंने एसिड एनहाइड्राइड डाल दिया, C S three C double bond O O C double bond O C S three, ये डाल दिया मैंने, ये डाल दिया। अब देखो यार ये यहाँ पे रिएक्शन क्या होगी, पहले इसको चाहो तो यार ऐसे लिख लो जिससे आपको समझ में आएगा अभी अच्छे से। ये अभी अभी हमने रिएक्शन देखी भी थी, ये चाहो तो यहाँ से ऐसे तोड़ो, देखो यहाँ से टूटेगा, ये यहाँ से टूटेगा, देखो क्या बनाएगा ये, देखना अभी ध्यान से। इधर ये एन एच, इधर C double bond O C S three, ये बनाएगा, ये बनाएगा, ठीक है। अब इस पे आप यार ब्रोमीन डालो तो यार ये मोनोब्रोमो प्रोडक्ट्स देगा, तो ये मोनोब्रोमो प्रोडक्ट्स देगा। क्यों? क्योंकि देखो यार अब जो इसका रेजोनेंस था ये इधर भी जा रहा है और ये इधर भी जा रहा है, दो तरफ में डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है इसका रेजोनेंस। अब इतना ज्यादा इफेक्टिव नहीं रहा है रेजोनेंस इसका। जैसे प्रीवियस केस में तो एनिलीन था एक ही डायरेक्शन में, सिर्फ और सिर्फ जो इसका लोन पेयर था सिर्फ और सिर्फ बेंजीन को ही दे रहा था ये।
तो ऑर्थो और पैरा पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बहुत ज्यादा बढ़ा दे रहा था, तो आपके बहुत सारे ब्रोमीन ऐड हो जा रहे थे ऑर्थो और पैरा पोजीशन पे, तीन तीन ब्रोमीन ऐड हो गए। लेकिन अगर हमें एक ही चाहिए तो आप पहले उसको, उसकी जो इंटेंसिटी है रेजोनेंस की वो कम कर दो। देखो ना यार, ये जो लोन पेयर हैं यहाँ पे भी देखो सिस्टम बैठ रहा है, डबल बॉन्ड, सिंगल बॉन्ड और लोन पेयर, तो राइट साइड में भी बैठ रहा है और बेंजीन के साथ भी बैठ रहा है। तो इसके जो लोन पेयर हैं दो डायरेक्शन में डिस्ट्रीब्यूट हो रहे हैं, कभी इधर जाएंगे, कभी इधर जाएंगे, कभी इधर जाएंगे, कभी इधर जाएंगे। तो बेंजीन पे कम जा रहे हैं ना, बेंजीन पे कम जा रहे हैं, तो उसकी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बेंजीन पे जो ऑर्थो और पैरा पोजीशन पे वो क्या होगी, कंपैरेटिवली कम रहेगी, कंपैरेटिवली कम रहेगी। तो अब मोनो ब्रोमो कंपाउंड्स मिलेंगे हमें, हमें बहुत सारे ब्रोमीन यहाँ पे अब ऐड नहीं होंगे, बहुत सारे ब्रोमीन ऐड नहीं होंगे। तो देखो ये जो है आपका ब्रोमीन, ये कहाँ जाएगा, ये देखो आपका N H C O C S three, एक आपका कहाँ जाएगा, पैरा पे जाएगा, और एक आपका कहाँ जाएगा, आपका एक कहाँ जाएगा, आपका एक जाएगा ऑर्थो पे, एक जाएगा आपका ऑर्थो पे, ठीक है। अब देखो आपको वापस से वो रीजनरेट करना है, जो आपका इनिशियली ग्रुप कौन सा था, एन एच टू ग्रुप था, आपने एसिड एनहाइड्राइड के साथ, ये कौन है, एसिड एनहाइड्राइड के साथ रिएक्शन कराई। अगर सपोज करो आपको वापस यार आपका जो ग्रुप है वो रीजनरेट करना है, तो इनके ऊपर आप थोड़ा सा एसिड या फिर थोड़ा सा बेस डाल दीजिए, एसिड या थोड़ा सा बेस डाल दो, ये again they would be regenerated. यहाँ पे बन जाएगा आपका एन एच टू और ये B R as it is रहेगा, और ये आपका अगेन ये एन एच टू में आ जाएगा वापस, और ये आपका बी आर आ जाएगा, ठीक है। तो अगर मोनोब्रोमो कंपाउंड्स बनाने हैं आपको कि यार एक ही ब्रोमीन ऐड हो, तो पहले वो जो नाइट्रोजन के ऊपर लोन पेयर थे उसकी, उसकी रेजोनेंस की इंटेंसिटी कम करनी पड़ेगी, उसको और ज्यादा डिस्ट्रीब्यूट करना पड़ेगा। केवल अब वो बेंजीन के ऊपर नहीं जा रहा है, इस पे केवल वो बेंजीन के ऊपर नहीं जा रहा, सीओ के साथ भी वो रेजोनेंस कर रहा है, तो बेंजीन के साथ कम कर रहा होगा, तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी बेंजीन पे कंपैरेटिवली। ऑर्थो और पैरा पे ज्यादा रहेगी लेकिन फिर भी कम हो जाएगी ना, क्योंकि रेजोनेंस दो जगह जा रहा है। अब प्रीवियस केस में तो एक ही जगह जा रहा था तो तीन ब्रोमीन ऐड हो गए थे, इस केस में अलग अलग जगह जा रहा है, ठीक है। तो आपका सिर्फ एक ही ब्रोमीन ऐड हुआ ऑर्थो और पैरा पे, ठीक है। अब बताओ यार ऑर्थो वाला मेजर रहेगा या पैरा वाला मेजर रहेगा, ये चीज हमने कर रखी है बात। देखो ना यार, ऑर्थो और पैरा पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ गई, बिल्कुल बढ़ गई, रेजोनेंस के चलते बराबर बढ़ गई, ठीक है। तो रेजोनेंस तो डिफरेंशिएटिंग फैक्टर नहीं रहा। नाइट्रोजन है यार, वहां उसको वो क्या लगाएगा, माइनस आई भी लगाएगा, तो माइनस आई तो खींचता है, इलेक्ट्रॉन्स खींचता है, तो ऑर्थो पोजीशन तो पास में है नाइट्रोजन के, देखो यहाँ पे देखो ये ऑर्थो पोजीशन है, ये तो पास में है, तो यहां से इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा खींचेगा वो, और पैरा पोजीशन दूर है तो यहाँ से कम खींचेगा। तो कहाँ पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी अभी भी ज्यादा रही, पैरा पे ना, क्योंकि ऑर्थो से तो उसने खींच के कम कर ली। तो ये क्या हो गया आपका पैरा वाला मेजर हो गया है, और ये क्या हो जाएगा आपका माइनर, ये क्या हो जाएगा माइनर। ये हमने यार बहुत बार बात करी है और वापस से हमने एक बार और बात कर ली है, ठीक है, बात करना हम नहीं छोड़ रहे हैं, ठीक है। चलो, तो ये हमने पहले बात कर ली हैलोजिनेशन की, ठीक है। इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन को ही आगे बढ़ाते हैं। नेक्स्ट है आपका नाइट्रेशन, नेक्स्ट है आपका नाइट्रेशन। अब जैसे आपने ये लिया है एनिलीन, ठीक है, इसका आप नाइट्रेशन करा रहे हो, मतलब आपने एच एन ओ थ्री के साथ रिएक्शन कराई एंड H two S O four के साथ रिएक्शन कराई, ठीक है। क्या होता है, क्या होता है इसमें बहुत सारे प्रोडक्ट्स बन जाते हैं। देखो ये रहा आपका एन एच टू, ये आपका जो एन ओ टू ग्रुप है वो पैरा पे भी चले जाता है, ठीक है, वो आपका, वो आपका मेटा पे भी चले जाता है। ये देखा कि यार मेटा पे भी चले गया ये, वैसे भले ही ये ऑर्थो और पैरा डायरेक्टिंग है, लेकिन मेटा पे भी अटैक इसका हो जाता है, मेटा पे भी अटैक हो जाता है। तो देखो ऑर्थो, मेटा और पैरा तीनों प्रोडक्ट बन गए। इनफैक्ट पैरा 51% बनता है, ऑर्थो आपका 47, सॉरी मेटा आपका 47% बनता है, ऑर्थो आपका केवल और केवल 2% ही बनता है, क्योंकि स्टेरिक रहता है यार वहां पे, ऑर्थो पे स्टेरिक रहता है, क्योंकि देखो यहाँ पे भी लोन पेयर है, नाइट्रोजन के पास भी लोन पेयर रहता है, तो स्टेरिक रहता है, इस वजह से ऑर्थो कम बनता है, ऑर्थो कम बनता है। लेकिन यार हमको तो मिक्सचर नहीं चाहिए। जिस जिस रिएक्शन में मिक्सचर बनता है ना यार, वो रिएक्शन सही नहीं होती है, वो रिएक्शन सही नहीं होती है, क्योंकि हमें उन्हें सेपरेट करना पड़ता है यार, फिर हमें एडिशनल कॉस्ट लगानी पड़ती है सेपरेशन के लिए, वो हमें नहीं चाहिए। तो यार ये, ये चीज़ सही नहीं हो रही है, जो ये चीज़ मिक्सचर बन रहे हैं ये चीज़ सही नहीं हो रही है। तो अब मैं क्या करूंगा, अब मैं अगेन कवरिंग रिएक्शन करूंगा। कैसे, देखो ध्यान लगाओ, ये रहा यार आपका, इसको ऐसे लिख दो, इसको ऐसे लिख दो, इस पे आप रिएक्शन कराते हो, सपोज करो एसिड क्लोराइड की, हमने क्या पढ़ा है, क्या होगा भैया, ये होगा यहां से हाइड्रोजन जाएगा, यहां से क्लोरीन जाएगा, तो देखो ये क्या बन जाएगा, ऐसा कुछ बन जाएगा, यहाँ पे ये N H C double bond O C H three ऐसा बन जाएगा, बताओ बिल्कुल बन जाएगा। अब जो अगेन नाइट्रोजन के लोन पेयर थे वो यहाँ पे भी जा रहे हैं, वो बेंजीन रिंग के साथ भी जा रहे हैं, तो अगेन दोनों में डिस्ट्रीब्यूट कर दिए मैंने, दोनों में डिस्ट्रीब्यूट कर दिए, तो उसकी पावर क्या कर दी, थोड़ी सी कम कर दी, मतलब बेंजीन की तरफ वो थोड़ा सा कम जाएगा, करेक्ट। अब क्या करा, अब इस पे डाला हमने हमारा नाइट्रेटिंग मिक्सचर, वो क्या होता है एच एन ओ थ्री और एच टू एस ओ फोर, ये हमने डाला। तो अब क्या होगा, देखो अब क्या होगा, ये तो आपका एज इट इज था N H C double bond O C S three, जो एन ओ टू होगा, जो एन ओ टू होगा वो पैरा पे एज वेल एज ऑर्थो पे जाए, चले जाएगा, पैरा पे भी चले जाएगा और ऑर्थो पे भी चले जाएगा।
रुकिए, ठीक है, ऑर्थो पे भी गया और पैरा पे भी गया। ऑलराइट, अच्छा अब अगेन हमको वो रीजनरेट करना है, हमको तो ऊपर क्या चाहिए, NH2 चाहिए। ये कवरिंग रिएक्शन तो हमने इसलिए करी ताकि हमारे पास मिक्सचर ऑफ प्रोडक्ट नहीं आ पाए, हमको वापस NO2 ही चाहिए। तो अगेन क्या कर दो, इसको बेसिक या फिर एसिडिक कंडीशंस में डाल देना और आपका NH2 group regenerate हो जाता है। ये आपका ऊपर NH2 आ जाता है और इधर NO2 हो गया, प्लस आपका इधर भी NH2 आ जाता है और यहाँ पे NO2 हो गया, ठीक है, ये हो गया। मेजर कौन सा रहेगा, पैरा वाला आपका हमेशा मेजर रहेगा, माइनर कौन रहेगा आपका, ऑर्थो वाला। क्योंकि यार कंपेयर करोगे अगर ऑर्थो और पैरा को तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी पैरा पे ज्यादा आती है कंपैरेटिवली, ठीक है, पैरा पे ज्यादा आती है इलेक्ट्रॉन डेंसिटी, ठीक है। तो ये बात कर ली नाइट्रेशन की। ऐसे ही क्या रहता है आपका, सल्फोनेशन भी रहता है, सल्फोनेशन भी रहता है। सल्फोनेशन कैसे, ये रहा आपका NH2 भैया, ये रहे NH2 भैया, इस पे आप रिएक्शन किसकी कराते हो, concentrated H2SO4, concentrated H2SO4 की रिएक्शन करा रहे हो। देखो अब क्या ये बेस है, एनिलीन क्या है, बेस है ना, आपके पास क्या है, इलेक्ट्रॉन्स है। H2SO4 क्या है, एसिड है, तो एसिड बेस रिएक्शन हो जाएगी। क्या बनते हैं एसिड और बेस जब रिएक्ट करते हैं भैया, सॉल्ट बनते हैं। तो देखो ये सॉल्ट बनेगा NH3 plus HSO4 minus, ये आपका बन जाएगा सॉल्ट। अब क्या करो, आप इसको हल्का सा हीट करोगे भैया, हल्का सा हीट करोगे तो ये आपका पैरा पोजीशन पे, ये तो आपका NH2 था, ये आपका पैरा पोजीशन पे SO3H बन जाएगा। ये कौन है, सल्फोनिक एसिड। SO3H कौन सा फंक्शनल ग्रुप रहता है, सल्फोनिक एसिड रहता है। तो देखो ये जो आपका कंपाउंड बना है ना, देखो ध्यान से देखना यहाँ पे, ये NH2, ये SO3H, तो ये जो नीचे वाला हाइड्रोजन है, ये वाला, ये वाला है एसिडिक हाइड्रोजन, और इसके पास क्या है, लोन पेयर। तो ऊपर ये जो कंपाउंड है ऊपर की तरह, तो ऊपर तो ये करता है काम बेस की तरह, क्योंकि नाइट्रोजन के पास क्या है, लोन पेयर, डोनेट कर सकता है, बेस की तरह बिहेव कर सकता है। नीचे से ये काम करता है आपके एसिड की तरह, क्योंकि आपके पास एसिडिक हाइड्रोजन भी है, तो ये खुद में ही रिएक्ट कर लेता है और ये आपका ऐसा कुछ बना लेता है। यहाँ पर रिवर्सिबल रिएक्शन दिखा दीजिए, क्योंकि ये स्विच होता रहता है। क्या बना लेता है देखो, नीचे से जैसे ये आपका H plus निकलेगा तो ये क्या बन जाएगा, SO3 minus बन जाएगा, और ऊपर जाके H plus attach हो जाता है, ये बन जाता है NH3 plus. इसको और हम क्या बोलते हैं, ज्विटर आयन भी बोलते हैं।
ज्विटर आयन भी बोलते हैं, ठीक है। तो ये ऐसे रिएक्शन चलती रहती है, मतलब हाइड्रोजन ऊपर से कभी एस ओ थ्री एच पे चले जाएगा, फिर एस ओ थ्री एच से निकल के एन एच टू पे जुड़ जाएगा, तो ऐसे ही रिएक्शन इधर उधर होती रहती है। इसे हम क्या बोलते हैं, आपका ज्विटर आयन भी बोलते हैं, ज्विटर आयन भी बोलते हैं, ठीक है। क्लियर है ये चीज। तो ये बात हो गई सल्फोनेशन की। अब एक यहाँ पे नोट डाल देते हैं, नोट डालते हैं, जैसे आपको, आपको भी लग रहा होगा कि यार फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शंस भी थी, अल्काइलेशन, असाइलेशन, वो क्यों नहीं बताई है, है ना। तो वो इसलिए इस, ये नोट ही, जो आपके जो एनिलीन होता है वो फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन नहीं दिखाता है। क्यों नहीं दिखाता है, बात करते हैं अभी। Aniline does not undergo, aniline does not undergo Friedel Craft reactions. Aniline है जो वो फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शंस नहीं करता है। क्यों? क्योंकि जैसे ये रहा आपका एनिलीन, ये रहा आपका एनिलीन, इसमें आप अगर फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन होती थी तो उसमें हम लोग क्या लेते थे, A L C L three लेते थे, A L C L three लेते थे, जैसे C S three C L के साथ A L C L three लेते थे, ऐसे लेते थे। तो ये जैसे आपका कौन है, यहाँ पे लोन पेयर है, तो उसके पास कौन है, ये कौन है आपका लुईस बेस है, ये कौन है, लुईस बेस है। और ये है जो आपका कौन, A L C L three, इसके पास कौन होता है, एम्प्टी ऑर्बिटल होता है, तो ये इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट कर सकता है। देखो एनिलीन तो इलेक्ट्रॉन डोनेट कर सकता है, तो ये कौन है, बेस है। A L C L three electron को एक्सेप्ट कर सकता है, तो ये कौन है, लुईस एसिड है, लुईस एसिड है। तो यार ये दोनों ही आपस में रिएक्ट कर जाते हैं और आपका ऐसा कुछ कंपाउंड बन जाता है, ऐसा कुछ आपका कंपाउंड बन जाता है, N H two plus A L C L three minus, ऐसा कुछ कंपाउंड बन जाता है। तो खुद में ही यार ये कंपाउंड बना लेते हैं, A L C L three और अनिलीन खुद में ही रिएक्ट कर जाते हैं, और ये जो कंपाउंड बनता है ना, it is a strongly, it is a strongly deactivating, it is a strongly deactivating group. ये क्या होता है, बहुत ही डीएक्टिवेट कर देता है बेंजीन रिंग को टुवर्ड्स इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन, बहुत ज्यादा डीएक्टिवेट कर देता है, बहुत ज्यादा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी खींच लेता है बेंजीन से, और अगर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बहुत ज्यादा खींच लेगा तो आपका इलेक्ट्रोफाइल अटैक नहीं कर पाएगा, आपकी रिएक्शन नहीं हो पाएगी इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन, ठीक है। तो इसलिए यार ये फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शंस नहीं दिखाता है। ऑलराइट, amines हम लोगों ने डिटेल में अच्छे से कवर कर लिया है। अब क्या बचे हैं आपके, अब बचे हैं आपके साइनाइड्स हो गए, आपके नाइट्रो कंपाउंड्स हो गए और डाइजोनियम सॉल्ट हो गए, ठीक है। डाइजोनियम सॉल्ट स्टार्ट कर रहे हैं, डाइजोनियम सॉल्ट्स। यार ये आप लोग पहले भी देख चुके हैं, लेकिन इनकी यार कुछ वापस केमिकल रिएक्शंस आएंगी, प्रिपरेशन आएंगी, वो सारी चीज़ें देख लेते हैं। वैसे यार ये कभी ना कभी तो आपके अपने आया ही है, है ना, कभी कभी ना कभी ना कभी तो यार ये चीज़ आई ही थी डाइजोनियम सॉल्ट। जैसे देखो आपके डाइजोनियम सॉल्ट होते कैसे हैं, डाइजोनियम सॉल्ट ऐसे दिखते हैं आपके। जैसे देखो ये आपका बेंजीन की ring, this is N two plus और इधर G माइनस। जी क्या है, G कोई ग्रुप है, कौन कौन सा हो सकता है वो भी बात करेंगे। इसको और कैसे लिख सकते हो, इसको आप लिख सकते हो, इसको आप लिख सकते हो ऐसे यार, ये रही बेंजीन की रिंग, यहाँ पे N2 को ऐसे बॉन्डिंग करके दिखा दो, इधर प्लस चार्ज होता है और इधर G minus होता है। G एक ग्रुप है यार, कौन कौन सा हो रहा है ये अभी हम बात कर रहे हैं। जैसे देख लो, चलो G एक ग्रुप है, कौन कौन सा हो सकता है आपका, Cl minus हो सकता है, NO3 minus हो सकता है, BF4 minus हो सकता है, ब्रोमाइड आयन हो सकता है, HSO4 minus ion हो सकता है। ये सारी चीजें आपकी हो सकती हैं N2 plus के साथ। जो G हो सकता है ये कोई सभी आपका ग्रुप हो सकता है। पहली बात यार ये जो N2 plus रहता है, ये जो आपका N2 plus रहता है, यहाँ पे मैं लिख देता हूं, देखिए यहाँ पे ये जो आपका N2 plus है, इसको अगर आप बॉन्डिंग में दिखाना चाहो तो इसको आप लिख सकते हो N triple bond N और यहाँ पे रहता है पॉजिटिव चार्ज। ये जो रहता है ना, it is a very good, it is a very good leaving group, it is a very good leaving group. तो यार जितनी भी हम लोग अभी रिएक्शंस देखेंगे उसमें जनरली क्या होगा यार, ये N2 निकल जाएगा बाहर, लीविंग ग्रुप है ना, तो हमारी जो कंपाउंड है उसको लीव कर जाएगा, उसको टाटा बाय बाय बोल के निकल लेगा। तो आपकी कौन सी गैस इवॉल्व होगी, N2, nitrogen gas evolve होगी, ठीक है। तो ये this N2 plus is a very very good leaving group, it is a very good leaving group, ठीक है। अब देखो डाइजोनियम सॉल्ट है, अब पहले इनकी प्रिपरेशन देखते हैं। प्रिपरेशन यार हमने हल्का फुल्का ये रिएक्शन पहले भी देख रखी है, प्रिपरेशन, ठीक है। जो आपका नाइट्रस एसिड रहता है HNO2, nitrous acid रहता है HNO2, उससे हम लोग प्रिपेयर कर सकते हैं आपके डाइजोनियम सॉल्ट। कैसे, जैसे देखो यार ये रहा आपका NH2, ये रहा आपका NH2 aniline, ठीक है। इसमें आप लोगों ने क्या डाला, NaNO2 और HCl डाला, NaNO2 और HCl डाला, है ना। मतलब यार इन दोनों का जो मिक्सचर रहता है इसकी जगह आप लोगों को HNO2 भी लिखा हुआ मिल सकता है। बेसिकली NaNO2 और HCl मिला के आपका HNO2 ही बनाते हैं, which is your nitrous acid, which is your nitrous acid. इससे आपके डाइजोनियम सॉल्ट बनते हैं, इसके आप, इससे आपके डाइजोनियम सॉल्ट बनते हैं। ये देखो ये आपका बना डाइजोनियम सॉल्ट, ये आ गया आपका N2 plus और इधर आ जाता है Cl minus, साथ साथ NaCl बनता है, पानी बनता है, और चाहो तो लिख लो NaCl और आपका पानी, ठीक है। अब यार ये जो डाइजोनियम सॉल्ट रहते हैं, ये जो आपका डाइजोनियम सॉल्ट है, देखो ये जो आपका जो डाइजोनियम सॉल्ट है यार, ये स्टेबल बहुत कम टेम्परेचर्स पे रहता है, जीरो टू फाइव डिग्री सेल्सियस पे ही ये स्टेबल रहता है। उसके जैसे आप टेम्परेचर इससे ज्यादा बढ़ाने लग जाते हो तो यार वो स्टेबल नहीं रहता है, यहाँ से N2 gas release हो जाती है, N2 gas release हो जाती है। तो चाहो तो यार यहाँ पे ऐसा हम एक पॉइंट लिख सकते हैं, इट, लिख सकते हैं कि it is stable, At low temperatures. Low temperature पे यार ये स्टेबल है, और जैसे ही यार आप हल्का सा भी टेम्परेचर बढ़ाओगे, हल्का सा भी आप टेम्परेचर बढ़ाओगे तो N2 gas release हो जाती है एंड ये अपनी स्टेबिलिटी खो देता है, ठीक है। तो ये बात हो गई यार आपकी प्रिपरेशन की, आप लोग ऐसे डाइजोनियम सॉल्ट बना सकते हो। अब इसकी रिएक्शंस कौन कौन सी है, इसकी केमिकल रिएक्शंस कौन कौन सी है, ठीक है। ये हमने कुछ रिएक्शन देख रखी है, आप लोगों को याद हो तो सैंडमेयर और ये सब देखा था हमने, याद है क्या? नहीं याद है, चलो देख लेते हैं, देख लेते हैं, है ना। देखो कुछ कुछ जो आपकी केमिकल रिएक्शंस हैं वो मैं आप लोगों का बता देता हूं। जैसे देखो ये रहा डाइजोनियम सॉल्ट, देखो ये रहा आपका diazonium salt N two plus C L minus, ये आपका डाइजोनियम सॉल्ट है। इसमें आप रिएक्शन करा रहे हो सपोज करो सी you C L और एच सी एल की, ठीक है, या फिर आप, या फिर आप ये N2 plus है और Cl minus है, इसकी आप रिएक्शन करा रहे हो C U B R in presence of H B R, ये करा रहे हो, या फिर आप रिएक्शन करा रहे हो, अलग अलग रिएक्शंस हो सकती हैं इसमें। देखो सब में ही एक चीज होने वाली है, N2 plus क्या है, एक बहुत बढ़िया लीविंग ग्रुप है, वो टाटा बाय बाय बोल के निकलने वाला है, जैसे C U C N in presence of K C N. तो सब में ही क्या होगा, सब में ही क्या होगा, ये जो N2 है ये तो निकल लेगा, N2 है ये निकल लेगा, और उसकी जगह आपका ऐसा कुछ बनेगा, देखो देखो ऐसा कुछ बनेगा, ये इधर आ जाएगा क्लोरीन, देखो यहाँ पे क्लोरीन है ना आपका, सी you C L में, एच सी एल में, ये जो क्लोरीन है ये इसकी जगह ले लेगा, N2 आपका चले जाएगा। अब देखो इधर कौन है, ब्रोमीन है, कौन है, ब्रोमीन, तो इधर आ जाएगा अब आपका ब्रोमीन, इधर आ गया आपका ब्रोमीन, और अगेन N2 निकल लिया, N2 निकल लिया, और इधर देखो कौन है, इधर आपका साइनाइड है, ये देखो ना सी एन माइनस है ना, तो इधर आपका आ जाएगा साइनाइड और अगेन N2 चले गया, N2 again चले गया। ऐसी टाइप की रिएक्शंस को, जो ये है रिएक्शन, इसको क्या बोला जाता है, सैंडमेयर रिएक्शन बोला जाता है। कौन सा, सैंडमेयर रिएक्शन इसे बोला जाता है, सही है, ठीक है। ये हमने रिएक्शन पहले भी देख रखी है, आप लोगों को ध्यान हो तो ये रिएक्शन हमने पहले भी देख रखी है, सैंडमेयर रिएक्शन। अब सारी यार जो जनरल रिएक्शन है ना इसकी डाइजोनियम सॉल्ट की, वो सब में यही है, N2 gas release होने वाली है, N2 gas release होने वाली है because it is what, it is what very good leaving group है वो। तो देखो अब जैसे अगेन डाइजोनियम सॉल्ट है, अगेन क्या है, डाइजोनियम सॉल्ट है, और इसकी रिएक्शन करा रहे हो आप C U C L, sorry C U और एच सी एल के साथ, सी यू और एच सी एल के साथ। ऐसे ही देखो जैसे आपने यहां पे N2 plus और सी एल माइनस, इसकी रिएक्शन कराई आपने सी यू और एच बी आर के साथ, तो देखो होगा क्या, होगा क्या आपका, यहां से यार ये N2 निकलेगा और ये जो ये Cl है क्लोरीन, इसकी जगह ले लेगा। देखो यहाँ पे कौन आ गया आपका, क्लोरीन आ गया और N2 gas release हो गई। ऐसे ही सिमिलरली यहाँ पे देखो कौन है, ब्रोमीन है, यहाँ पे कौन है, ब्रोमीन है, यहाँ पे आ गया ब्रोमीन आ गया और अगेन N2 gas release हो गई। ये कौन सी रिएक्शन है, इसका नाम है गेटरमैन, गेटरमैन रिएक्शन। ध्यान रखना है थोड़ा सा डिफरेंस है, थोड़ा सा डिफरेंस है। अगर आप Cu की एक ऑक्सीडेशन स्टेट ले रहे हो, जैसे यहाँ पे प्लस वन है, यहाँ पे प्लस वन है, यहाँ पे प्लस वन है, तो ये क्या है आपका सैंडमेयर रिएक्शन है, CuCl और HCl, CuBr और HBr। और अगर आप कॉपर की जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट ले रहे हो तो आपका नाम चेंज होकर गेटरमैन हो रहा है। अलग अलग साइंटिस्ट ने यार अलग अलग कंडीशंस के साथ रिएक्शन कराई, तो इसलिए अलग अलग नेम रिएक्शन है। हालांकि आपसे कोई नाम नहीं पूछने वाला है, कोई नहीं पूछेगा नाम, ठीक है। चलो और क्या रिएक्शंस हैं, और क्या रिएक्शंस है, जैसे हमने देखो Cl लगा दिया, Br लगा दिया, ऐसे ही आपका पोटेशियम भी लग सकता है। इसके साथ आपने रिएक्शन कराई Ki के साथ, तो क्या होगा, अब इसमें आयोडाइट है, आई माइनस, ये आई माइनस चले गया, सॉरी आई जुड़ गया इधर, और यहाँ पे N2 gas release हो गई, यहाँ पे N2 gas release हो गई। ऐसे ही आप चाहो तो इसकी पानी के साथ रिएक्शन करा सकते हो। देखना अभी, ये रहा आपका डाइजोनियम सॉल्ट, ठीक है, इसकी आप पानी के साथ रिएक्शन करा रहे हो तो पानी में कौन है, OH माइनस आयन है ना, तो वो OH माइनस आयन जाके जुड़ जाएगा आपकी बेंजीन रिंग पे। ये देखो OH माइनस जुड़ गया और अगेन N2 gas release हो गई, ठीक है। तो यार ये सारी रिएक्शंस हो रही हैं, ये सारी रिएक्शंस हो रही हैं। और देखो और क्या हो सकता है, जैसे देखो आप लोग क्या करो, ये डाइजोनियम सॉल्ट लिया हमने, देखिएगा ये डाइजोनियम सॉल्ट लिया और इस पे रिएक्शन करा रहे हो आप H3PO2 की, सपोज करो H3PO2 की कराई, या फिर आप लोगों ने H3PO2 का स्ट्रक्चर याद है, H3PO2 का स्ट्रक्चर याद है आप लोगों को, जैसे इसमें सपोज करो C2H5OH से कराई रिएक्शन, C2H5OH से कराई, जैसे H3PO2 का स्ट्रक्चर याद करें तो P double bond O, इधर OH, इधर H और इधर H। तो बेसिकली ये वाले जो हाइड्रोजन है जो डायरेक्टली फॉस्फोरस से जुड़े हुए हैं, ये आपके यहाँ पे रिप्लेसमेंट कर देते हैं और आपका क्या बन जाता है, बेंजीन बन जाता है। ऐसे ही सिमिलरली ये वाला हाइड्रोजन निकलता है और यहां से यहां पे ये बेंजीन बन जाता है और N2 gas release हो रही है, N2 gas release हो रही है, ठीक है। तो ऐसी टाइप की भी रिएक्शन होती है। एक और यार इस पे रिएक्शन होती है कपलिंग रिएक्शन, एक और इस पे रिएक्शन होती है कपलिंग रिएक्शन, देखिए, ठीक है यार, ये आपका डिफरेंट डिफरेंट कंपाउंड्स को पहचानने में, में भी काम आता है। और डाइज बनती हैं इधर, जो डाई होती है ना आपकी ऑर्गेनिक डाई होती है, वो भी यहाँ से कपलिंग रिएक्शन से बनती है। कैसे, जैसे सपोज करो आपका डाइजोनियम सॉल्ट है, जैसे ये रहा diazonium salt N two plus C L minus. अब आप सपोज करो इसकी रिएक्शन करा रहे हो फिनॉल के साथ, इसकी रिएक्शन करा रहे हो फिनॉल के साथ, ये रहा OH, ठीक है। तो फिनॉल की जो पैरा पोजीशन है, यहाँ पे भी देखो, यहाँ पे भी एक हाइड्रोजन है ना, यहाँ पे बेसिकली रिएक्शन हो जाती है। कहाँ पे? आपका जो फिनॉल का पैरा पोजीशन है, ये वाला पोजीशन, यहाँ पे यार आपका जाके आ, दोनों के दोनों, एक डाइजोनियम सॉल्ट और फिनॉल एक तरीके से कपल बन जाते हैं। कपल बनना मतलब जुड़ना, कपल बनना मतलब जुड़ जाना, जुड़ना। और कहां से कहां पे जुड़ रहे हैं? पैरा पोजीशन पे जुड़ रहे हैं, पैरा पोजीशन पे जुड़ रहे हैं। कंडीशंस लेते हैं हम लोग, बेसिक कंडीशंस लेते हैं, और पीएच हम लोग रखते हैं नाइन से टेन, नाइन से टेन लगभग लगभग हम लोग पीछे पीएच रखते हैं, और टेम्परेचर रखते हैं जीरो से फाइव डिग्री सेल्सियस। कम टेम्परेचर तो रखना ही पड़ेगा क्योंकि डाइजोनियम सॉल्ट स्टेबल ही रहता है कम टेम्परेचर पे, उसके बाद तो क्या हो जाता है, अनस्टेबल हो जाता है। तो देखो कपल बन रहे हैं, ये OH फिनॉल के साथ रिएक्ट कर रहा है, उसकी पैरा पोजीशन पे जुड़ रहा है। देखो क्या बनाएगा ये, ऐसा कुछ बनाता है ये, ऐसा कुछ, यहां पे ये N double bond N ऐसा, और यहां पे ये आपका OH ग्रुप। तो देखो OH से पैरा पोजीशन पे अटैच हुआ है, OH की पैरा पोजीशन पे अटैच हुआ है, तो इसको और भी क्या बोला जाता है, para hydroxy, para hydroxy, para position, hydroxy तो OH के लिए यूज हो रहा है और पैरा पोजीशन पे है, और एजोबेंजीन, एजोबेंजीन, एजोबेंजीन। और ये कलर कौन सा होता है इसका? इसका होता है ऑरेंज कलर की डाई होती है ये, ऑरेंज डाई होती है ये, ऑरेंज डाई होती है, ठीक है। तो ये जो कपलिंग रिएक्शंस हैं ये डाई बनाने के भी काम में आती है। एक तो यार ये ये वाली होती है, ऐसी सपोज करो एक और कपलिंग रिएक्शन होती है एनिलीन के साथ, देखिएगा ये रहा यार आपका N two plus C L minus, ठीक है, और एनिलीन के साथ रिएक्शन देख रहे हैं, ये रहा जैसे एनिलीन, इसके साथ कपल करने वाले हैं, ये रहा एनिलीन और ये रहा यहाँ पे हाइड्रोजन, उसकी पैरा पोजीशन पे ही कपलिंग होएगी, कपलिंग होएगी उसकी पैरा पोजीशन पे। इस पर कंडीशन लेते हैं हम लोग एसिडिक, और पीएच लेते हैं हम लोग चार से पांच, मतलब बहुत ज्यादा भी यार एसिडिक नहीं होती है, हल्की फुल्की एसिडिक होती है। ऐसी प्रीवियसली हल्की फुल्की बेसिक थी, बहुत ज्यादा बेसिक नहीं थी, नाइन से दस पीएच थी, ठीक है। और यहाँ पे एसिडिक भी हमने हल्का फुल्का रखा है, टेम्परेचर तो हमको कम ही रखने पड़ेंगे क्योंकि ऑब्वियसली आपका हाँ स्टेबल स्टेबल रखना है हमको डाइजोनियम को। अब क्या होगी, अगेन रिएक्शन होएगी, देखो क्या बनेगा आपका, पैरा पोजीशन पे रिएक्शन होएगी। देखो ये रहा, ये N double bond N, ये आपका, ये आपका NH2। तो ध्यान से देखो तो NH2 के पैरा पोजीशन पे जाके ऐड हुए हैं, जाके कपल बनाए हैं। ये क्या है आपका पैरा अमीनो, देखो उधर हाइड्रोक्सी था क्योंकि OH ग्रुप था, यहाँ पे NH2 group है तो अमीनो और एजोबेंजीन।
एजोबेंजीन। बेसिकली ये जो ग्रुप रहता है ना, N double bond N, left side पे अटैचमेंट, राइट साइड पे अटैचमेंट, ये जो ग्रुप रहता है ये एजो ग्रुप रहता है, तो इसलिए एजो वर्ड लगाना चाह रहे हैं। और बेंजीन जुड़े हुए हैं दोनों लेफ्ट और राइट साइड, तो इसलिए बेंजीन यूज कर रहे हैं, ठीक है। अब ये भी आपकी एक डाई है, ये है आपकी येलो कलर की dye, this is yellow dye, ठीक है। तो याद रखना है, अगर एनिलीन के साथ रिएक्शन हो रही है तो येलो कलर की डाई बनेगी, फिनॉल के साथ रिएक्शन हो रही है तो आपकी ऑरेंज कलर की डाई बनेगी, करेक्ट। तो देखो यही रिएक्शंस हैं यार आपके डाइजोनियम सॉल्ट के, बहुत छोटा सा ही है यार, ज़्यादा कुछ बड़ा नहीं है। और यहाँ पे यार आपका डाइजोनियम सॉल्ट कंप्लीट होता है। अब हम लोग मूव करते हैं जैसे नाइट्रो कंपाउंड्स में। नाइट्रो कंपाउंड्स जो NO2, NO2 वाले कंपाउंड्स हैं उसमें देखते हैं। देखना यार इसमें बहुत सारी रिएक्शंस आने वाली हैं, एक एक करके यार सारी चीज़ें कवर करेंगे। पहले एसी बंद करेंगे, ठीक है। चलो देखिए नाइट्रो कंपाउंड्स की बात कर रहे हैं, जैसे C S three N O two, ये हो गया आपका nitro compound. C S three C H two C H two N O two, ये हो गया यार आपका नाइट्रो कंपाउंड। ऐसे ही आपके बेंजीन रिंग पे भी लगा हुआ हो सकता है, C S three N O two ऐसे हो सकता है, आपके दो एन ओ टू ग्रुप्स हो सकते हैं, ठीक है, दो एन ओ टू ग्रुप्स हो सकते हैं, ठीक है, डिपेंड करेगा। तो बेसिकली NO2 group के बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं, NO2 group के बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं। देखो सबसे पहले बात करते हैं यार इनके प्रिपरेशन की, कि आप लोग इन्हें बना कैसे सकते हो, क्या तरीका है इनको प्रिपेयर करने का। Preparation of nitro compounds, nitro compounds देखो जो मैं प्रिपरेशन लिखने वाला हूं ये हमने देख रखी है, ये हमने देख रखी है, बिल्कुल देख रखी है। पहला क्या है, by direct nitration, by direct nitration of hydrocarbons. यार ध्यान है आप लोगों को हाइड्रोकार्बन्स की जो एल्केन्स पढ़ते थे हम, वहां पे सबसे मेजर रिएक्शन कौन सी होती थी, कोई बता सकता है, याद है किसी को? हेलोजिनेशन होती थी, है ना। फिर हम लोगों ने हेलोजिनेशन में बहुत डिटेल में फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, इन सब के बारे में पढ़ा था। फिर एंड में सेम टाइप का मैकेनिज्म मैंने आपको बोला था कि यार नाइट्रेशन में भी होता है, सल्फोनेशन में भी होता है, तो वही बात कर रहा है by direct nitration of hydrocarbons, जो आपके एल्केन्स हैं उनका डायरेक्ट नाइट्रेशन कर दीजिए। जैसे देखो ये रहा आपका एल्केन, कौन है, इथेन ले लिया हमने, जैसे इथेन ले लिया, इसमें आप क्या डाल रहे हो, फ्यूमिंग, फ्यूमिंग बोलो तो हॉट एकदम, फ्यूमिंग HNO3 हमने डाल दिया, HNO3 हमने डाल दिया, ठीक है। और आपने हाई टेम्परेचर्स रख दिए, हाई टेम्परेचर रख दिए। इसमें क्या होता है, सब्स्टिट्यूशन होता है, सब्स्टिट्यूशन होता है, जैसे एक हाइड्रोजन हटा उसकी जगह NO2 आ गया, ठीक है। हो सकता है इनके बीच में बॉन्ड टूट जाए, CH3 CH3 के बीच में बॉन्ड टूट जाए और यहाँ पे ये बन जाए, तो बेसिकली मिक्सचर ऑफ प्रोडक्ट बनता है हमें, मिक्सचर ऑफ प्रोडक्ट्स मिलता है हमें। कौन सा मैकेनिज्म फॉलो होता है, फ्री रेडिकल मैकेनिज्म। हेलोजिनेशन में भी फ्री रेडिकल होता था, है ना, यहां पे भी आपका फ्री रेडिकल मैकेनिज्म फॉलो होगा, फ्री रेडिकल मैकेनिज्म फॉलो होगा, ठीक है। और इसको हम बोलते हैं, एक और टर्मिनोलॉजी यार यूज करी जाती है, इसको हम लोग बोलते हैं वेपर फेज नाइट्रेशन, वीपीएन भी बोलते हैं, वेपर फेज नाइट्रेशन भी इसे बोला जाता है, वेपर फेज नाइट्रेशन भी इसे बोला जाता है, करेक्ट है। फ्री रेडिकल मैकेनिज्म ये फॉलो करता है। और अगर हम लोग रिएक्टिविटी की बात करें, रिएक्टिविटी की बात करें तो फ्री रेडिकल मैकेनिज्म फॉलो कर रहा है, तो आपका फ्री रेडिकल जितना ज्यादा स्टेबल रहेगा उतनी ज्यादा रिएक्टिविटी रहेगी। तो थ्री डिग्री का सबसे ज्यादा reactive, then two degree, then one degree. ये तो हमने यार बहुत बार बात कर ली है कि जितना ज्यादा यार आपका रिएक्शन इंटरमीडिएट स्टेबल रहता है उतनी ज्यादा रिएक्टिविटी रहती है। तो रिएक्टिविटी सबसे ज्यादा थ्री डिग्री की, then to degree की, then one degree की, ठीक है। ये पहला तरीका ये देख रखा था, बिल्कुल देख रखा था। दूसरा तरीका, दूसरा तरीका भी देख रहा है, देख रखा है हमने, जब हेलो एल्केन्स और हेलो एरीन्स पढ़ रहे थे, है ना, तो भी ये चीज आप लोगों ने देखी है। कैसे, देखो फ्रॉम एल्काइल हैलाइड्स, यहां से भी आप लोग यार आपके नाइट्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड्स बना सकते हो, NO2 nitro group बना सकते हो। कैसे, जैसे आपने एल्काइल हैलाइड लिया, सपोज करो ये एल्काइल हैलाइड ये लिया आपने, सपोज करो इसकी रिएक्शन कराई AgNO2 के साथ। अब याद आ रहा होगा आपको, अब याद आ रहा होगा, जैसे AgNO2 का स्ट्रक्चर देखिए आप, स्ट्रक्चर ऐसा कुछ रहता है, Ag इधर O, इधर N double bond O और इधर O, ठीक है। इसकी रिएक्शन करा रहे हो आप एक एल्काइल हैलाइड के साथ। अब देखो होता क्या है, यहाँ पे रिएक्शन दो एटम से हो सकती है। यहाँ पे देखो यार, इस ऑक्सीजन के पास भी लोन पेयर है, इस नाइट्रोजन के पास भी लोन पेयर है और इस ऑक्सीजन के पास भी लोन पेयर है। तो अब अटैक या तो नाइट्रोजन कर सकता है या फिर ऑक्सीजन कर सकता है। तो यार जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा होती है वो अटैक करना नहीं चाहेगा, जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा होती है वो लोन पेयर रख सकता है। तो इन दोनों केसेस में, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन के केसेस में आपका ऑक्सीजन लोन पेयर रख सकता है अपने पास, तो वो अटैक नहीं करेगा। कौन अटैक करेगा? नाइट्रोजन अटैक करेगा, नाइट्रोजन अटैक करेगा। तो जो बॉन्डिंग होएगी वो किस साइड से होएगी, किस साइड से होएगी? नाइट्रोजन के साइड से होएगी। किस साइड से होएगी? नाइट्रोजन के साइड से होएगी। तो देखो क्या बनेगा, C S three C H two N O two बनेगा, नाइट्रो कंपाउंड्स बनेंगे आपके, नाइट्रो कंपाउंड्स बनेंगे, ठीक है। और उधर ही अगर जैसे एक और आपको मैंने ये भी केस दिखाया था, अभी भी मैं आपको बता देता हूं, जैसे C S three C H two I, और उधर ही अगर आप यार ले रहे हो N A N O two ले रहे हो, तो इसका मतलब क्या है, Na plus है और NO2 minus है। देखो यार जो AgNO2 होता है ना, ये एक होता है कोवेलेंट कंपाउंड, ये क्या होता है, कोवेलेंट कंपाउंड होता है। तो इसकी यार अलग बात करी हमने। और NaNO2 क्या होता है, आपका आयनिक कंपाउंड है। देखो ना यार मैंने कटायन और अनायन बना दिए हैं, ये क्या है, एक आयनिक कंपाउंड है, ये क्या है, आयनिक कंपाउंड है, ठीक है। तो यहां पे यार जो आपका NO2 है, ये इसका ऐसा स्ट्रक्चर है NO2 minus, तो अब यहाँ पे कौन अटैक करेगा, यहाँ पे ऑक्सीजन अटैक करेगा। क्यों? क्योंकि उसके पास ज्यादा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है, उसके पास क्या है, नेगेटिव चार्ज। देखो यार दो फैक्टर्स हैं, या तो यार नेगेटिव चार्ज हो जिसके पास, वो उसका अटैक करा देंगे। तो इस पर्टिकुलर केस में, सेकंड केस में तो ऑक्सीजन के पास नेगेटिव चार्ज है, ये अटैक करेगा। जैसे फर्स्ट केस में नेगेटिव चार्ज नहीं था, सबके पास लोन पेयर थे, लेकिन नेगेटिव चार्ज किसके पास भी नहीं था। तो मैंने क्या देखा, जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम उसका अटैक कराया मैंने। तो यहां पे यार ये अटैक करेगा, तो ये क्या बनाएगा, C H three C H two. अब देखो बॉन्डिंग किस साइड से हो रही है, ओ की साइड से हो रही है, तो ये बनेगा ओ एन ओ, ये बनेगा ओ एन ओ बनेगा। इसको बोलते हैं हम लोग नाइट्राइट, इसको बोलते हैं हम लोग नाइट्राइट। यार ये वही सेम फंडा बैठ रहा है जो AgCN और KCN के साथ करते थे, वैसा ही सेम सा ही यहाँ पे फंडा होता है। ठीक है, क्लियर है। तो यहां से भी देखो यार, ये जो पहला तरीका है, यहां से भी आप लोग नाइट्रो कंपाउंड्स बना सकते हो, यहां से भी आप लोग नाइट्रो कंपाउंड्स बना सकते हो। ठीक है, इसमें यार बेसिकली अगर हम देखें तो हो क्या रहा है, जैसे आयोडीन निकल रहा है, आयोडीन बाहर निकल रहा है और उसकी जगह कौन ले रहा है, NO2 ले रहा है या ONO minus ले रहा है। तो आयोडीन क्या है, एक आई माइनस निकल रहा है ना, तो it is a nucleophilic substitution reaction. Substitution हो रहा है, आयोडीन निकल रहा है, NO2 आ रहा है, सब्स्टिट्यूशन तो हो रहा है, और किसका हो रहा है, न्यूक्लियोफाइल का। तो it is a nucleophilic substitution, it is a nucleophilic substitution reaction. कौन सी रिएक्शन है, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन है, करेक्ट है। चलिए चलिए, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो यार ये तो हमने प्रिपरेशन देख ली, ये हमने प्रिपरेशन देख ली। अब हम लोग देखते हैं इसकी क्या केमिकल प्रॉपर्टीज हैं, इसकी क्या क्या केमिकल प्रॉपर्टीज हैं, जरा ये भी देख लो। जो NO2 groups रहते हैं उसकी वजह से क्या क्या केमिकल प्रॉपर्टी आती है किसी पर्टिकुलर कंपाउंड में, ये सारी चीजें देखनी है। तो देखो सबसे पहले बात करते हैं यार, सबसे पहले बात करते हैं रिडक्शन की। अगर यार NO2 containing compounds को मैं रिडक्शन करूं उनका, तो क्या होगा। जैसे आपका ये है RNO2, अब रिडक्शन कर रहे हो आप, सपोज करो SnHCl के साथ, है ना, या फिर और SN की जगह यार Fe भी ले सकते हो, है ना, ये भी चल जाता है, ये भी चल जाता है। और दूसरे स्टेप में आप थोड़े बहुत बेसिक कंडीशंस रख लेते हो, तो क्या होता है, अगर NO2 का एडिशन रहता है तो ये बन जाता है RNH2। क्या बन जाते हैं, amines बन जाते हैं, amines बन जाते हैं। ऐसे ही आप और क्या यूज कर सकते हो, आप यूज कर सकते हो LiAlH4, lithium aluminium hydride, reducing agent रहता है। यहां से भी क्या बन जाएंगे आपके, amines बन जाएंगे, यहां से भी अमीन बन जाते हैं। ऐसे सिमिलरली अगर आप RNO2 use करते हो और कोई मेटल लेते हो यार, जैसे जिंक जैसा मेटल लेते हो आप, जिंक जैसा मेटल लेते हो, तो यार यहां से अब अमीन नहीं बनते हैं। इसको यार ध्यान रखना है हम चीज को, इसको हमें ध्यान रखना है। इससे बनता है, जैसे अगर कोई लाइव एग्जाम्पल आप देखना चाहो तो इसका ले लो, यहाँ पे कोई कंपाउंड ही लगा दो, जैसे C S three C H two ले लिया हमने, कोई सा भी आर की जगह मैंने कोई एल्काइल ग्रुप लगा दिया, तो यहाँ पे देखो क्या बन जाता है, C S three C H two N H O H बन जाता है, ये बन जाता है। बेसिकली ये क्या है, हाइड्रोक्सिल अमीन है, ये क्या है, हाइड्रोक्सिल अमीन है, हाइड्रोक्सिल अमीन है, तो ये भी बन जाता है। तो इस केस को, इसको डब्बे में ही ले लेते हैं, लाल कलर के डब्बे में, इसको ध्यान रखना, ये वापस अभी आएगा थोड़ी देर में, तो याद तो हो जाएगा यार आपको, याद रखना जिंक के प्रेजेंस में ये हाइड्रोक्सिल अमीन बना रहा है, नॉर्मल अमीन नहीं बन रहा है आपका, ठीक है। ये हो गई रिडक्शन की बात। और क्या, हाइड्रोलिसिस, अगर पानी के साथ रिएक्शन कराओगे यार तो कैसे करेगा ये काम, हाइड्रोलिसिस रिएक्शन देखिए, तो जैसे ये है आपका, ये है आपका NO2 containing compound है ना, सॉरी एक सेकेंड है ना, हाँ चलो, तो हाइड्रोलिसिस कैसे रहेगी, हाइड्रोलिसिस कैसे रहेगी रिएक्शन, हम लोगों ने ये कोई भी कंपाउंड लिया और उसको थोड़ा बहुत हमने जैसे बेसिक कंडीशंस में डाला, बेसिक कंडीशन में डाला, तो देखो होता क्या है, ये वाला जो आपका हाइड्रोजन है, जैसे सी एच टू दिख रहा है ना आपको, चाहो तो यार इसको ऐसे लिख लो, सी एच एच लिख लो, तो जो बेसिक कंडीशन होती है वो इस वाले हाइड्रोजन को एक्सट्रैक्ट कर लेता है as H plus, H plus as extract कर लेता है। देखो क्या बना लेता है, आर सी एच, यहाँ पे माइनस आ जाता है और ये एन ओ टू आ जाता है। तो ये जो कार्बन आयन बनता है ये अच्छा खासा स्टेबल रहता है, क्यों? क्योंकि देखो बाजू में इसके कौन लगा हुआ है, एनओ टू ग्रुप लगा हुआ है, तो ये बढ़िया तरीके से माइनस आर माइनस आई देगा तो अच्छे से स्टेबल कर देगा उसे। तो जो बेस रहता है ओ एच माइनस आयन वो इस एच प्लस को एक्सट्रैक्ट करता है। फिर आप इस पे जैसे ही एच टू एस ओ फोर डालते हो, थोड़ा बहुत यार एसिड डालते हो, तो ये अल्टीमेटली कन्वर्ट हो जाता है आपके एल्डिहाइड में। किसमें कन्वर्ट हो जाता है? एल्डिहाइड में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। अच्छा देखो उसी की जगह अगर ऐसा कुछ है जैसे आर सी, यहाँ पे यार एच कर दो, यहाँ पे आर कर दो, यहाँ पे एन ओ टू कर दो, ये कर दो, और इसको यार आपने सपोज करो बेसिक कंडीशंस दी। अब क्या करेगा ये, अगेन अगेन इसको एक्सट्रैक्ट करेगा, तो देखो क्या बना लेगा ये आर सी आर, इधर आ गया है एन ओ टू और यहाँ पे आ चुका है माइनस का साइन। अब अगेन इसमें क्या डाला, एच टू एस ओ फोर डाला, तो ये क्या बना लेता है, कीटोन बना लेता है। क्या बना लेता है, कीटोन बना लेता है। देखो यार आपका ये जो ये है ना, ये R C H two N O two, ये जो मैंने पहला लिया है, this is one degree nitro alkane, this is one degree nitro alkane. क्यों? क्योंकि एनओ टू ग्रुप जिस कार्बन से जुड़ा है, जिसको देखो मैं ब्लू मार्क कर रहा हूं ये वाला, इसकी कितनी डिग्री है, वन डिग्री है ना, मतलब इसकी कितनी डिग्री है, वन डिग्री है। तो ये आपका ये क्या है, वन डिग्री नाइट्रो एल्केन, ये है वन डिग्री नाइट्रो एल्केन, ठीक है। ऐसे ही क्या ये टू डिग्री नाइट्रो एल्केन, तो जो वन डिग्री नाइट्रो एल्केन है उसके हाइड्रोलिसिस पे आपको मिल रहा है एल्डिहाइड, टू डिग्री से क्या मिल रहा है, कीटोन मिल रहा है। और ऑब्वियसली अगर थ्री डिग्री होगा तो इस एच की जगह भी आर ग्रुप आ जाएगा, तो बेस अटैक ही नहीं कर पाएगा उस पर। बेस का पहला अटैक क्या है, H plus को एक्सट्रैक्ट करना, और थ्री डिग्री नाइट्रो एल्केन पे तो कोई भी H plus होएगा ही नहीं, तो थ्री डिग्री रिएक्ट नहीं करेगा, थ्री डिग्री का हाइड्रोलिसिस नहीं होगा, थ्री डिग्री का हाइड्रोलिसिस नहीं होगा, ठीक है, क्लियर है। चलो नेक्स्ट रिएक्शन देखें। नेक्स्ट रिएक्शन है जैसे Reaction with nitrous acid, nitrous acid बहुत आ रहा है, एच एन ओ टू, ठीक है। नाइट्रस एसिड के साथ क्या रिएक्शन होती है, जैसे सपोज करो ये है आपका, ये है आपका नाइट्रो एल्केन, इसमें आपने नाइट्रस एसिड के साथ रिएक्शन कराई। नाइट्रस एसिड की जगह हमें लो, मैं N A N O two plus H C L भी ले सकता था, वो भी क्या है, नाइट्रस एसिड ही है, उसमें भी क्या बनता है, नाइट्रस एसिड ही बनता है। तो देखो यार ये अब आप लोगों को थोड़ी बहुत देखी देखी रिएक्शन मिलेगी। एल्कोहल का हम लोगों ने विक्टर मेयर टेस्ट करा था, विक्टर मेयर टेस्ट करा था, याद है, आरबीसी टेस्ट, आरबीसी टेस्ट। तो यहाँ पे वही बात करने वाले हैं हम अभी। जैसे देखो ये क्या बना, आप लोग चाहो तो यार जब विक्टर मेयर टेस्ट पढ़ाया था आप लोगों को, वो एक बार वीडियो आप लोग देखना, तो उसके दौरान जो विक्टर मेयर टेस्ट बन रहा था उसमें ये R C H two N O two ये बना था, ये बना था, आप लोग चेक कर लेना। तो अगर उस पर आप नाइट्रस एसिड डाल रहे हो तो ये देखो ये आपका कौन सा है, वन डिग्री का नाइट्रो एल्केन है ना, वन डिग्री का नाइट्रो एल्केन है, वन डिग्री का नाइट्रो एल्केन है, और इस पे आप क्या डाल रहे हो, एच एन ओ टू डाल रहे हो। तो ये देखो ये क्या बनाता है था, R C double bond N O H, और यहाँ पे आ जाता था आपका एन ओ टू। ये क्या बनता था, नाइट्रोलिक एसिड, याद आ रहा है, ये क्या बनता था, नाइट्रोलिक एसिड बनता था। और इस पे जब आप एन ए ओ एच डालते थे, एन ए ओ एच डालते थे तो रेड कलर का एक सॉल्यूशन बनता था, रेड कलर का सॉल्यूशन बनता था, करेक्ट है, करेक्ट है। अच्छा उधर ही अगर यार जैसे वन डिग्री का लिया, अब सपोज करो मैं टू डिग्री नाइट्रो एल्केन ले लेता हूं, मैं सपोज करो टू डिग्री का नाइट्रो एल्केन ले लेता हूं, यहां पे मैंने ले लिया R two C H N O two, ये क्या है, टू डिग्री का नाइट्रो एल्केन, H N O two के साथ रिएक्शन करा रहे हैं। अब ध्यान है आपको सूडो नाइट्रोल बनता था, ये पहले तो ये लिख लो, ये क्या है, टू डिग्री का नाइट्रो एल्केन है, टू डिग्री का नाइट्रो एल्केन है। क्या बनता था आपका, सूडो नाइट्रोल बनता था। ये are to सी, यहां पे तो यार एन ओ टू आ गया और यहां पे आपका एन ओ हो गया, ये क्या है आपका सूडो नाइट्रॉल, सूडो नाइट्रॉल। और इसमें जब आप बेस डालते थे एन ए ओ एच तो नो रिएक्शन, तो नो रिएक्शन, ठीक है। तो और ये जो आपका सूडो नाइट्रोल होता था ये कौन से कलर का होता था, ब्लू कलर का होता था, ये आपका होता था ब्लू कलर का, करेक्ट। और जो ऊपर वाला बना है ये कौन से कलर का बना है, रेड कलर का। इसको चाहो तो रेड से ही लिख लो, रेड कलर, चलो जो भी है ना, ठीक है। अच्छा, और अगर अगेन उधर अगर मान लो थ्री डिग्री का नाइट्रो एल्केन है, जैसे R three C N O two ये है, और इसकी आप एच एन ओ टू के साथ रिएक्शन कराओगे तो इट इज नो रिएक्शन, मतलब कलरलेस ही रहेगा, कलरलेस ही रहेगा। दिस इज थ्री डिग्री का नाइट्रो एल्केन। तो बेसिकली इसमें भी यार सेम ही आ रहा है, जो आपका वन डिग्री का नाइट्रो एल्केन है वो रेड कलर का आ रहा है, टू डिग्री का है वो ब्लू कलर का आ रहा है, और थ्री डिग्री रिएक्ट नहीं कर रहा है। तो ये भी एक तरीके से टेस्ट है नाइट्रो एल्केन्स को डिफरेंशिएट करने के लिए, ये भी एक तरीके का टेस्ट हो चुका है। ये सेम चीज हम लोग पढ़ चुके हैं विक्टर मेयर टेस्ट में जब हम लोग एल्कोहल्स पढ़ रहे थे, ठीक है।
चाहो तो यार एक बार उस चीज को रेफर कर लेना। अब जैसे देखो जो आपके NO2 containing groups रहते हैं, ये यार ये हल्के फुल्के एसिडिक भी रहते हैं। कैसे दिखाते हैं ये अपनी एसिडिक बिहेवियर, देखो जैसे एसिडिक बिहेवियर देखते हैं हम लोग, बहुत बहुत माइन्यूटली एसिडिक रहते हैं यार, ज्यादा कुछ ऐसे एसिडिक नहीं होते हैं, बट बहुत माइन्यूटली एसिडिक रहते हैं। ऐसा कैसे, क्यों? जैसे हम बात करें इसकी CH2, जैसे ये NO2 है ये, और यहाँ पे यार आपका ये H लगा हुआ है, यहाँ पे यार ये आपका H लगा हुआ है, बेसिकली CH3NO2 की बात कर रहा है। अब सपोज करो, सपोज करो ये वाला जो हाइड्रोजन है ये निकल लिया, ये बाहर H plus की तरह चले गया, ये अगर बाहर H plus की तरह चले गया तो आपका देखो क्या बच जाएगा, CH2 minus N double bond O और इधर ये, करेक्ट है। अब ये देखो यार जो आपका ये कार्ब अनायन बना है, this is resonance stabilised, यहाँ पे रेजोनेंस स्टेबलाइजेशन हो रहा है। कैसे देखो, ये यहाँ पे जाएगा, ये यहाँ पे जाएगा, तो देखो रेजोनेंस हो रहा है, देखिए व्हाइट से ही लिखेंगे यार, है ना, व्हाइट से ही लिखेंगे, देखो रेजोनेंस हो रहा है, C H two double bond N, इधर O minus और इधर ये, तो ये जो आपका कार्ब अनायन बना है, this is resonance stabilised, it is stabilised by resonance. Resonance के थ्रू ये स्टेबलाइज हो रहा है, जो आपका, जो आपका कॉन्जुगेट बेस है, जो आपका अनायन है वो स्टेबलाइज हो रहा है किसके थ्रू, रेजोनेंस के थ्रू। और हमें पता है यार अगर हमारा कॉन्जुगेट बेस स्टेबल बनता है तो रिएक्शन कहाँ जाती है, फॉरवर्ड जाती है और एसिड कैरेक्टर इंक्रीज होता है, ठीक है। तो ये बहुत ही हल्के फुल्के एसिडिक रहते हैं, बहुत हल्के फुल्के एसिडिक रहते हैं ये, ठीक है, ज्यादा नहीं रहते हैं, हल्के फुल्के एसिडिक रहते हैं। जैसे ऐसे देखो, अगर आपका इसकी बात करें तो this is 1 degree का nitro alkane, this is 1 degree nitro alkane. अगर उधर ही यार हम बात करें 2 डिग्री नाइट्रो एल्केन की, जैसे देखो अगर मैं ऐसा कुछ लेना चाहूं, C H C S three C H three, यहाँ पे ले लो एन ओ टू, ये क्या है, 2 डिग्री का नाइट्रो एल्केन है, this is 2 degree nitro alkane. अब यहां पे यार ये वाला जो हाइड्रोजन है, देखो ये वाला जो हाइड्रोजन है, अगर ये जो चले जाएगा तो यहाँ पे नेगेटिव चार्ज आ जाएगा इस कार्बन पे और वो स्टेबलाइज हो जाएगा किसके थ्रू, NO2 के थ्रू। तो ये भी यार हल्का फुल्का एसिडिक है, स्लाइटली एसिडिक, यहाँ पे लिख लो जैसे स्लाइटली, स्लाइटली एसिडिक, हल्का फुल्का यार ये एसिडिक है। लेकिन अगर उधर ही मैं 3 डिग्री का नाइट्रो एल्केन ले लूं, जैसे देखो C S three C C S three C S three N O two, तो इसके पास तो यार कोई भी हाइड्रोजन नहीं है, इसके पास तो कोई भी अल्फा पोजीशन पे होना चाहिए, NO2 के जस्ट पास में होना चाहिए, तो ये not acidic, this is not acidic, H plus यहां से रिलीज हो ही नहीं सकता है। क्या है ये, 3 डिग्री का नाइट्रो एल्केन है, ये एसिडिक नहीं है, ये एसिडिक नहीं है, ठीक है, क्लियर है। तो 1 और 2 डिग्री के जो रहते हैं those are only slightly acidic, बहुत ज्यादा भी कुछ नहीं होते हैं यार ये, ना, हल्के फुल्के एसिडिक रहते हैं बस, स्लाइटली एसिडिक, स्लाइटली एसिडिक, ठीक है।
अच्छा यार यहाँ पे कई बार ऐसे टॉटोमेरिज्म भी होता है, जैसे देखो ये है आपका R C H two N double bond O O, ऐसे इसको ऐसे लिख लो। तो इसमें ना कई बार टॉटोमेरिज्म भी होता है, जैसे मैं इसका टॉटोमर भी आपको बना के दिखा दूं, देखो तो इसमें टॉटोमर हम कैसे करते थे, वन टू थ्री पोजीशन कर दो, तो इसको इक्का दे दो, इसका दुक्का दे दो, इसको तिक्का दे दो, तो कुछ नहीं, एक पे जो हाइड्रोजन लगा हुआ है उसको जाके कहाँ पे जोड़ दो, आ, थ्री पे जोड़ दो, और वन और टू के बीच में डबल बॉन्ड आ जाएगा। तो ये देखो ऐसे भी बन जाता है R C H double bond N, ये तो एज इट इज था ऑक्सीजन, और ये आ चुका है ओ एच, ठीक है। इसको इसका ऐसी फॉर्म भी बोला जाता है, ऐसे इसको ऐसी फॉर्म भी इसका बोला जाता है, करेक्ट। तो ये यहाँ पे ये टॉटोमर भी दिखा सकता है, टॉटोमर भी दिखा सकता है, ठीक है। ऐसा नहीं है केवल कीटो इनॉल टॉटोमेरिज्म नहीं होता है, सबसे इंपॉर्टेंट वही है, लेकिन यस कुछ और कंपाउंड्स भी आपके टॉटोमेरिज्म में दिखा सकते हैं। तो ये इसके एसिडिक बिहेवियर की बात करी, और ज़्यादा कुछ यार इंपॉर्टेंट नहीं, इतना एकदम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन यस अवेलेबल है तो हम लोग उसे कवर करते हुए जा रहे हैं, उसे हम, हम लोग कवर करते हुए जा रहे हैं। जैसे देखो आपकी हेलोजिनेशन रिएक्शन भी होती हैं नाइट्रो कंपाउंड्स के साथ, हेलोजिनेशन रिएक्शन भी होती है। कैसे, C S three C H two N O two था, अब आप इसको हेलोजन के साथ रिएक्ट कराओ, जैसे सी एल टू के साथ रिएक्शन कराया in presence of some base, तो क्या होता है अल्फा पोजीशन पे, ये वाली जो अल्फा पोजीशन है यहाँ पे सब्स्टिट्यूशन अकर होता है, यहाँ पे सब्स्टिट्यूशन होने लग जाता है। क्या होता है, जैसे एक क्लोरीन आ सकता है, देखो ये एक क्लोरीन आ गया, ऐसी सिमिलरली जो दो हाइड्रोजन थे वो दोनों भी रिप्लेस हो सकते थे और आपके दो क्लोरीन भी आ सकते थे, ये भी बना सकता था, ये भी बना सकता था। ऐसे ही सपोज करो अगर ये है आपका जैसे C H three N O two है और इस पर आपने रिएक्शन कराई अगेन सी एल टू और एन ए ओ एच के साथ, तो अल्फा पोजीशन कौन सी, ये है ना, ये वाली अल्फा है, तीन हाइड्रोजन है, तीनों के तीनों रिप्लेस हो सकते हैं क्लोरीन के साथ, यहाँ पे सी सी एल थ्री आ सकता है, एन ओ टू भी आ सकता है, ये भी बन सकता है यार, ठीक है। कुछ नहीं, अल्फा पोजीशन पे सब्स्टिट्यूशन हो जाता है। ज़्यादातर यार जो रिएक्शन रहती है वो अल्फा पोजीशन पे ही रहती है, क्योंकि यार वहां से जो NO2 है, मान लो सपोज करो अल्फा वाले कार्बन को नेगेटिव चार्ज आ गया, तो NO2 अपना माइनस आर माइनस आई दिखा के उसे काफी स्टेबल कर लेता है, काफी स्टेबल कर लेता है, ठीक है। ऐसे ही आपकी छठी रिएक्शन है हीटिंग इफेक्ट। अगर मैं NO2 containing compounds को हीट करूंगा तो क्या होगा, जैसे ये R C H two C H two N O two, इसको आपने हीट करा, इसको आपने हीट करा तो क्या होता है, एल्कीन बन जाते हैं, आपके एल्कीन बन जाते हैं और नाइट्रस एसिड निकल लेता है, नाइट्रस एसिड निकल लेता है। और अगर आपका छोटा कोई NO2 compound है, ये है जैसे C S three N O two ये है, तो इसको हीट करने में भैया N2 gas निकल जाती है, N2 plus C O two plus H two, देखो पूरा का पूरा गैसियस कंपाउंड में कन्वर्ट हो जाता है। तीनों की तीनों क्या है, गैसेस हैं, तीनों की तीनों क्या हैं, गैसेस हैं। कोई यार सर पाव नहीं है इन रिएक्शंस के, ठीक है।
है ना। घबराने की बात नहीं है इन सबको आ, देख के आ, सर पाँव नहीं है यार इनके, है ना, इनके मैकेनिज्म में हम नहीं जा सकते, ठीक है। और अगर चले गए तो बैंड बच जाएगा, ठीक है। इतना और नीड भी नहीं है, इतनी नीड भी नहीं है। जिसकी नीड है, जिस जिस मैकेनिज्म की नीड है वो बताएंगे। जैसे देखो नेक्स्ट रिएक्शन आ रही है कंडेंसेशन रिएक्शन, इसमें देखो, इसमें जरूरत है मैकेनिज्म की, और ये मैकेनिज्म आपको देखा देखा भी लगेगा। अल्डोल देखी थी हमने, एल्डिहाइड कीटोन्स में अल्डोल देखी थी, वैसी सी यार यहाँ पे देखो कुछ रिएक्शन होती है। कैसे देखो, C S three C double bond O H है, ये आपका एल्डिहाइड है, और एक कंपाउंड ले लो आप, आपका N O two containing compound, ठीक है। इसकी रिएक्शन किसके साथ करा रहे हो, बेसिक कंडीशंस लेते थे हम लोग यार। सपोज करो NaOH ले लिया, मतलब बेस ले लिया कोई, OH माइनस आयन भी लिख सकते थे, और सेकंड में आपने H plus और पानी दे दिया, और फिर आपने हीटिंग भी करा दी। थर्ड स्टेप में आपने हीटिंग भी करा दी, हीटिंग भी करा दी। देखो होता क्या है, देखिए होता क्या है। सबसे पहले स्टेप की बात करते हैं। आपका देखो यार, आपके पास क्या है, OH माइनस आयन है, OH माइनस आयन है, उसमें क्या होता है, वो एक्सट्रैक्ट करता है यहां से H plus. देखना ध्यान से देखोगे ना तो अल्डोल जैसा ही लगेगा ये, बिल्कुल अल्डोल जैसा ही लगेगा। वहां पे भी मैकेनिज्म बताई थी, यहां पे भी मैकेनिज्म बता रहे हैं। ये जो हाइड्रोजन है इस पर अटैक करता है आपका OH माइनस आयन, OH माइनस आयन इस पर अटैक करता है, और देखो आपका क्या बन जाता है, यहाँ पे क्या बन जाता है, ये बन जाता है C S three C H minus आ जाता है, और ये NO2 आ जाता है। अब देखो कार्बन अनायन बना है और उसको NO2 अच्छा खासा स्टेबल करके बैठा है, उसको NO2 अच्छा खासा स्टेबल करके बैठा है, क्योंकि NO2 shows minus I and minus R effect, correct. अब क्या होता है, ये जो आपका बना है CH3 CH, ये NO2, ये जो बना है, ये आपका जो एल्डिहाइड है, एल्डिहाइड की जगह कीटोन भी हो सकता है, चल जाएगा, चल जाएगा। देखो हमें यार इतना पता है, देखिए यहाँ पे ये जो आपका कार्बन है इस पे क्या चार्ज है, डेल पॉजिटिव, इस पे क्या चार्ज है, डेल नेगेटिव। यहां पे अटैक करेगा आपका ये, इधर अटैक करेगा, है ना, और ये पाई बॉन्ड क्या करेगा, खुल जाएगा, ऐसे ही तो होता था। देखो यहाँ पे क्या बनेगा, C S three C H, ये तो N O two as it is था, यहां से ये C, इधर ये O minus और इधर CH3 और इधर ये हाइड्रोजन था, ये एज it is, correct है, यहां तक चीजें सही है। अब देखो सेकंड स्टेप में क्या करा है, देखो सेकंड स्टेप में क्या करा है, H plus और वाटर, मतलब हाइड्रोलिसिस हो रहा है। तो देखो हम इसमें क्या करते थे, इसमें हम क्या करते थे, देखो ये रहा आपका NO2, this is C O minus H C S three, और इसके बाद किसके रिएक्शन है, H plus और वाटर, मतलब हाइड्रोलिसिस कर रहे हो तो H plus जाके O minus के साथ भिड़ जाएगा और आपका OH बना लेगा। देखो ये आपका सी एच, इधर ओ एच और इधर सी एच थ्री, ये बन गया, ये बन गया, करेक्ट। अब देखो थर्ड स्टेप में क्या हो रही है, हीटिंग हो रही है। थर्ड स्टेप में क्या हो रही है, हीटिंग हो रही है। तो देखो थर्ड स्टेप में क्या होता है, जो भी आपका बना है, क्या बना है, C H three C H N O two C H, इधर से ओ एच और इधर से सी एच थ्री। फिर आप क्या कर रहे हो, हीटिंग कर रहे हो, क्या कर रहे हो, हीटिंग कर रहे हो। तो इसको जरा उड़ाना, यहाँ पे देखो हीटिंग करने पे क्या होता था, याद है कुछ? इसको जरा एच यहाँ से लिख लो, एस एच ऐसे लिख लो, अब तो समझ गए होगे क्या करने वाले हैं। हीटिंग करने में क्या होता था, यहां से आपका पानी निकलेगा और आपका बन जाएगा C H three C N O two double bond C H C H three, ये आपका बन जाएगा कंपाउंड, करेक्ट है। ऐसे ही करते थे। अब तो मैकेनिज्म यार पूरा बता दिया, अब जरा ट्रिक से देख लें, अब जरा ट्रिक से देख लेते हैं। जैसे देखो आपका एल्डिहाइड था C H three C double bond O H, इसको ऐसे लिख दो। बेसिकली अल्टीमेटली आपको पानी निकालना है, वाटर रिलीज करना है आप लोगों को। तो यहां से देखो एल्डिहाइड से आपका आ गया ऑक्सीजन, और कौन था आपका, और कौन था, C H three C H two N O two, ये था ना आपका। तो इसकी जो अल्फा पोजीशन है, देखो ये तो ये तो एन ओ टू हो गया, ये अल्फा पोजीशन हो गई, इसको घूरो जरा आप, तो इसको ऐसे लिखो जैसे ये सी, ये एच, ये एच, और यहाँ पे यार ये सी एच थ्री है, यहाँ पे ये एन ओ टू है। तो मैंने आपके अल्फा पोजीशन वाले कार्बन को ऐसे खोल के दिखा दिया। ऐसे ही करते थे हम लोग, याद आ रहा होगा आपको। यहां से निकालते थे आपका वाटर मॉलिक्यूल, और देखो क्या बनेगा आपका, अल्टीमेटली डबल बॉन्ड आ जाएगा, double bond C C H three N O two. ध्यान से देखोगे तो सेम ही कंपाउंड है ये, ऊपर वाला और नीचे वाला सेम ही कंपाउंड है, तो आपका ये डायरेक्ट आंसर आ जाएगा, ये आपका डायरेक्ट आंसर आ गया है, करेक्ट। और क्वेश्चन करा दें, और क्वेश्चन करा दें। जैसे देखो ये है, अगर आपका सपोज करो इसके साथ रिएक्शन हो रही है आपकी, रिएक्शन हो रही है इसके साथ आपकी, सपोज करो इसकी C H three N O two के साथ इसकी रिएक्शन, तो देखो ऑक्सीजन एंड यहां दिखा दो और इसको चाहो तो ऐसे कर दो, देखो एक हाइड्रोजन ऐसे दिखा दिया, बाकी ये मैंने ये दो हाइड्रोजन ऐसे दिखा दिए। अब क्या करूं, वाटर मॉलिक्यूल रिलीज करा दूं, देखो क्या बनेगा, C H double bond C H N O two, correct है। तो बहुत आसान है यार, सिंपल अल्डोल जैसे ही चल रहे हैं, सिंपल अल्डोल जैसे ही चल रहे हैं। एक साइड से ऑक्सीजन निकाल लेना, बाकी दूसरे साइड से अल्फा पोजीशन से हाइड्रोजन निकाल लेना, ठीक है। तो वो क्या करेंगे, रिमूव हो जाएंगे और उनके बीच में डबल बॉन्ड आ जाएगा, उनके बीच में डबल बॉन्ड आ जाएगा, करेक्ट है। तो ऐसे ही यार यही टाइप के आपके रिएक्शंस होती हैं, ऐसी ही टाइप के आपकी रिएक्शंस होती हैं। अब जैसे देखो अगर हमें सपोज करो एरोमेटिक नाइट्रो कंपाउंड्स बनाने हैं, जैसे हमको बनाना है एरोमेटिक नाइट्रो कंपाउंड्स, ऐसा कुछ देखो, मतलब जो आपकी बेंजीन रिंग है उस पर हमको NO2 group चाहिए, उसको हमको NO2 group चाहिए। तो ये आप लोगों ने रिएक्शन देख रखी है, इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन, जैसे ये बेंजीन है, इसमें आपने सपोज करो डाला कॉन्सेंट्रेटेड HNO3 और कॉन्सेंट्रेटेड H2SO4, ये डाला और आपने अच्छा खासा इसे हीट करा, क्या होता था, ये नाइट्रेटिंग मिक्सचर से NO2 plus आता था और यहाँ पे NO2 जुड़ जाता था, ये आता था, करेक्ट। और उधर ही अगर आप लोगों ने और भी ज्यादा आपको कराना है, आपने उधर और भी ज्यादा टेम्परेचर्स ले लिए हैं, कॉन्सेंट्रेशन और भी खतरनाक ले लिए, जैसे यहाँ पे कई बार लिखा हुआ होता है आपको फ्यूमिंग HNO3 या फिर फ्यूमिंग H2SO4, मतलब बहुत कंसंट्रेटेड ले लिया है और बहुत हाई टेम्परेचर्स रख लिए, तो ज्यादा से ज्यादा क्या होता है, दो आपके NO2 group लग जाते हैं, तीन तब भी नहीं लग पाते। क्यों, सोच सकता है कोई? क्योंकि यार जो NO2 group रहते हैं वो क्या रहते हैं, डीएक्टिवेटिंग ग्रुप रहते हैं, ये हमें पता है, NO2 are deactivating group, तो वो बेंजीन रिंग को डीएक्टिवेट करता जाता है। तो जैसे एक एक लगा NO2, जैसे ऊपर वाले केस में देखो, जैसे ये यहां पे ये लगा NO2 लगा, तो इसने डीएक्टिवेट करा, ठीक है। फिर ये एक और आपने हाई टेम्परेचर्स करे, ये एक और NO2 लग गया, आप देखो दो NO2 हो गए, तो ये भयंकर तरीके से डीएक्टिवेट कर देते हैं बेंजीन रिंग को, बहुत ज्यादा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी खींच लेते हैं, तो एक और NO2 जुड़ ही नहीं पाता है, एक और NO2 जुड़ ही नहीं पाता है। अब देखो एक बार आपका ये NO2 benzene ring पे अटैच हो गया तो आपकी फिर और सारी रिएक्शंस हो जाती हैं। देखो कौन कौन सी रिएक्शंस आ जाती हैं, बहुत सारी यार। अब रिडक्शन रिएक्शन है, अगेन यार रिडक्शन रिएक्शन के कोई सरपाव नहीं है, मैं आपको बताता जाता हूं कि यार क्या क्या प्रोडक्ट बन रहा है। जैसे देखो ये है ZnHCl या फिर SnCl HCl के साथ रिएक्शन कराया, तो देखो ये जो नाइट्रोबेंजीन है, ये है आपका नाइट्रोबेंजीन, ये किसके साथ में कन्वर्ट हो गया, एनिलीन में कन्वर्ट हो गया। और उधर ही अगर आप और कैसे करा सकते थे, हाइड्रोजन की रिएक्शन करा दो निकेल और प्लैटिनम के साथ, तो ये भी क्या बन गया, देखो एनिलीन बन गया। तो खैर इसमें बस आपको डायरेक्टली रिएजेंट ध्यान रखने हैं यार, याद करने का भी यार बहुत ज्यादा नीड नहीं है, दो तीन बार ऐसे गो थ्रू करोगे ना आपको याद हो जाएगा, अपने आप याद हो जाएगा, ठीक है। और चार ऑप्शन हमेशा यार दे रखे होते हैं क्वेश्चन में, वहां से भी हमको बहुत हेल्प मिलती है, तो एक बार बस गो थ्रू कर लो, ठीक है, गो थ्रू कर लीजिए। तो देखो बहुत सारे रिडक्शन है, कैटालिटिक रिडक्शन है, हाइड्रोजन प्लैटिनम और पहले निकल के प्रेजेंस में हम कर सकते हैं, एनिलीन बन जाएगा। ऐसे ही देखो अगर मेटल हाइड्राइड्स ले लिए हैं आपने, ये ध्यान रखिएगा, मेटल हाइड्राइड जैसे लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड, लिथियम और एल्यूमिनियम का हाइड्राइड है ना, तो उससे क्या बन रहा है, एजोबेंजीन बन रही है। देखो ये एजो ग्रुप है ना, और इसके आजू बाजू क्या है, बेंजीन, तो ये क्या हो गया, एजोबेंजीन हो गया। उधर ही अगर आप जिंक का NH4Cl के साथ करा रहे हो तो देखो क्या बन रहा है, हाइड्रोक्सिल अमीन। क्या बन रहा है, हाइड्रोक्सिल अमीन बन रहा है। ये पहले भी आई थी रिएक्शन, ये पहले भी आई थी रिएक्शन। देखो अगर सिंपली आपने जिंक और HCl ले रखा है तो आपके एनिलीन बन रही है, लेकिन जिंक के साथ आपने NH4Cl ले रखा है, सॉल्ट ले रखा है आपने, है ना, तो ये आपका क्या बन रहा है, हाइड्रोक्सिल अमीन बन रही है, ठीक है। ऐसे ही जैसे देखो रिडक्शन इन एल्कलाइन मीडियम, अलग अलग एल्कलाइन मीडियम में दे रखा है, आपने जिंक डस्ट विद NaOH लिया है, देखो आपका हाइड्रा अजोबेंजीन बन रहा है।
ठीक है, NaOH लिया है और आपने थोड़ा एल्कोहलिक कंडीशन ली है तो अजोबेंजीन बन रहा है, और आपने ये लिया है Na3AsO3 और बेसिक कंडीशंस लिए हैं तो अजॉक्सी बेंजीन बन रहा है। ठीक है, इसको यार याद ध्यान रखना ही पड़ेगा। ठीक है, आ, मैं बोलूं कि यार आ, मतलब आ, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है ये, है ना, लेकिन फिर भी यार ये चीज़ अवेलेबल थी तो बता दी है आपको, एक बार देख लेना है ना, छोड़ना नहीं है, छोड़ना नहीं है। हम लोग organic chemistry में यार जहाँ पे चीज़ें हम लोगों ने इतनी ज़्यादा डिटेल में करी हैं, यहाँ पे अब मुझे पता है यार थोड़ा थ्योरेटिकल पार्ट आ रहा है कि ये ऐसे होता है, ये ऐसे होता है, ये ऐसे होता है, क्योंकि यार बहुत सारी रिएक्शंस के मैकेनिज्म हमको नहीं पढ़ने हैं, ज़रूरत नहीं है ना यार। और रिडक्शन और ऑक्सीडेशन के तो यार वैसे भी हम लोग नहीं पढ़ते हैं, ठीक है, तो इनके यार रिएजेंट्स हमको ध्यान रहेंगे तो हमारे लिए बेहतर रहेगा। तो जहाँ पे यार हम लोगों ने organic chemistry इतनी डिटेल में अच्छे से पढ़ी है तो बिल्कुल एंड में आके हम लोग यार ये ना सोचें कि एकदम यार बहुत ज़्यादा चीज़ें रटने वाली आ गई हैं, थोड़ी बहुत आई हैं तो कोई बात नहीं यार। मैंने यार देखो केमिस्ट्री में दोनों चीज़ें होती हैं, आपके न्यूमेरिकल्स भी होते हैं तो आपकी ऐसी चीज़ें होती हैं जहाँ पे रटना भी होता है, कॉन्सेप्ट भी होता है, तो ऐसी भी चीज़ें हैं जहाँ पे यार ये बोला जाएगा कि यार इसको देखो ऐसे ही देख लीजिए, ठीक है। तो दोनों ही चीज़ें हैं, हमको दोनों ही तरीके से पढ़ना है। तो यहाँ पे यार अफसोस के साथ मुझे ये बोलना पड़ रहा है कि यार ये ऐसा ही है और इसको ऐसी तरीके से ध्यान रखो। मैं आप लोगों को इसके डिटेल मैकेनिज्म मैं बता दूंगा तो आप लोग बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो जाओगे, इसलिए वहां पे जाते ही नहीं है। आप रिएजेंट ध्यान रखो, उनके प्रोडक्ट ध्यान रखो, खुश रहो, ठीक है। <laughs> तो ये आपके रिडक्शन है एल्कलाइन मीडियम में। और, और कौन सी रिएक्शन रहती है, जैसे इलेक्ट्रोलिटिक रिडक्शन भी दे रखा है इसने, इलेक्ट्रोलिटिक रिडक्शन, तो NO2 का electrolytic reduction in weakly acidic medium क्या बना रहा है, NH2 बना रहा है। स्ट्रांगली एसिडिक मीडियम में पहले देखो क्या बना रहा है, फिनाइल हाइड्रोक्सी हाइड्रोक्सिल अमीन बना रहा है, और वो रीअरेंज करके, रीअरेंज करके पैरा अमीनो फिनॉल बना रहा है, मतलब आपका जो फिनॉल है उसकी पैरा पोजीशन पे अमीन चले गया है, ठीक है। स्ट्रांगली एसिडिक मीडियम में ऐसा बन रहा है, वीकली एसिडिक मीडियम में एनिलीन बनता है। क्लियर? चलो सेलेक्टिव रिडक्शन की बात कर रहा है, अभी ये भी कुछ ना कुछ दे रखा है, जैसे in case of polynitro compounds, मतलब दो आपके NO2 group लगे, तीन तो लग नहीं सकते, दो लगे हुए, are treated with sodium polysulphide और ammonium sulphide, one NO2 group is reduced to amino group, एक NO2 group आपका रिड्यूस हो जाता है अमीनो ग्रुप में। जैसे देखो यहाँ पे दो हैं, इसके प्रेजेंस में अमोनियम सल्फाइड के प्रेजेंस में एक किस में कन्वर्ट हो गया आपका एनिलीन में, ऐसे ही इसमें भी एक आपका कन्वर्ट हो गया एनिलीन में, और आपका सल्फर आ जाता है जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट में, सल्फर आ जाता है जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट में, ठीक है, ये चीज सही है। अच्छा एक और रिएक्शन होती है अब आपकी इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन, ये हमने यार सभी ग्रुप्स की देखी है ना, तो इसकी भी यार हल्की फुल्की देख लेते हैं, वैसे तो अब आप लोगों को इसके खिलाड़ी बन चुके होंगे। इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन, देखो ना यार, जैसे आपका, जैसे आपका ये है NO2 group है, तो हमें पता है यार ये कौन सा इफेक्ट शो करता है, माइनस आई भी करता है, माइनस are भी करता है, तो it is electron withdrawing group. तो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है तो ये क्या करेगा, डीएक्टिवेट करेगा रिंग को। It is a deactivating ring, it is a deactivating group, it is a deactivating group. और डीएक्टिवेटिंग ग्रुप है तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम करेगा बेंजीन से, कहां कहां से कम करता है, माइनस are के चलते ऑर्थो और पैरा से भयंकर तरीके से कम कर देता है, ठीक है। और मेटा पे फिर भी ठीक ठाक रहती है, तो it is a meta directing group, it is a meta directing group, ठीक है। एक यार सवाल पूछें आपसे, जनरली क्या होता है, जो भी डीएक्टिवेटिंग ग्रुप रहता है ना वो मेटा डायरेक्टिंग ही होता है, लेकिन एक एक्सेप्शन है, एक एक्सेप्शन है जो है तो डीएक्टिवेटिंग लेकिन it is ortho and para directing. कौन से एक्सेप्शन होते हैं वो, हैलोजन। इस, इस बात को ध्यान रखना, हैलोजन आर डीएक्टिवेटिंग ग्रुप, लेकिन फिर भी कौन से डायरेक्टिंग होते हैं, ऑर्थो और पैरा डायरेक्टिंग ही होते हैं, लेकिन उसके अलावा बाकी सारे यार डीएक्टिवेटिंग रहते हैं तो वो मेटा डायरेक्टिंग ही होते हैं। तो इस NO2 के प्रेजेंस में आपका जो दूसरा इलेक्ट्रोफाइल जाएगा वो कहां जाएगा, वो कहां जाएगा, मेटा पे ही जाएगा, वो मेटा पे ही जाएगा। जैसे इसको ले लिया आपने कॉन्सेंट्रेटेड HNO3 और कॉन्सेंट्रेटेड H2SO4, मतलब NO2 plus बनेगा यहां से, NO2 plus बनेगा और यहां पे ये चले जाएगा, यहां पे ये चले जाएगा NO2, Meta position पे चलेगा। ऐसे ही चाहो, सपोज करो आपने कॉन्सेंट्रेटेड H2SO4 लिया, सल्फोनेशन करना चाह रहे हो, तो आपका इसमें इलेक्ट्रोफाइल क्या रहता है, SO3 रहता है, ध्यान है ना, भूलना नहीं है कुछ भी, आगे का बढ़ते जाए पीछे का सपाट होता जाए। SO3 रहता है और बनता है SO3H। SO3 is a neutral electrophile, यही इकलौता था जिसमें न्यूट्रल बन रहा था, बाकी सब में आपके प्लस वाले ही बनते हैं, बाकी सब में प्लस वाले ही बनते थे, करेक्ट। तो यार यहाँ पे आपके नाइट्रो कंपाउंड्स भी कंप्लीट होते हैं। हमने डाइजोनियम सॉल्ट देख लिए, हमने नाइट्रो कंपाउंड्स देख लिए। अब एक आपका लास्ट बचा है साइनाइड्स एंड आइसोसाइनाइड्स, उसको भी हम लोग देख लेते हैं, फिर आपका ये चैप्टर रैप अप हो जाएगा। साइनाइड्स एंड आइसोसाइनाइड्स, ठीक है, बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है, अगेन बहुत सारी रिएक्शंस देखी भी मिलेंगी हमें, कुछ कुछ अलग रिएक्शन है वो चीज़ देख लेंगे। साइनाइड होते हैं ये आपके, आइसोसाइनाइड होते हैं आपके ये, आइसोसाइनाइड होते हैं ये, दोनों के बीच में क्या लगा रहता है, इक्विलिब्रियम लगा रहता है, एक दूसरे के पोजीशन ये एक्सचेंज कर लेते हैं, ठीक है। These are cyanide and isocyanide. इनकी बात करते हैं हम लोग प्रिपरेशन की, कि भैया कैसे बना सकते हैं। देखो प्रिपरेशन। देखिए पहला है from alkyl halides. Alkyl halides से आप इन्हें बना सकते हो, एल्काइल हैलाइड से बना सकते हो। ध्यान आ रहा होगा आपको कैसे। जैसे सपोज करो आपने ये लिया C S three C H two C L लिया और इसमें आपने सपोज करो रिएक्शन कराई के सी एन के साथ, के सी एन के साथ रिएक्शन कराई, तो it means it is what, K C N क्या होता है आपका, एक आयनिक कंपाउंड है, ये हमने बात कर रखी है। देखो it is an ionic compound, ionic compound है तो this is K plus and C N minus. Carbon पे चार्ज रहता है नेगेटिव, कार्बन पे चार्ज रहता है, तो यहां से कार्बन अटैक करता है इस कार्बन, इस वाले इधर, तो ये क्या बनता है देखो C H three C H two C triple bond N, यहां से ये बन जाता है, ये क्या बन जाता है आपका सायनाइड। क्या बन जाता है सायनाइड। और अगर आइसोसाइनाइड बनाना है तो क्या करो C H three C H two C L, इसकी रिएक्शन कराओ ए जी सी एन के साथ। ये कौन सा कंपाउंड रहता है आपका कोवेलेंट, ये कौन सा रहता है कोवेलेंट कंपाउंड रहता है। देखो यहाँ पे ऐसा कुछ रहता है ए जी, ये बात कर चुके हैं हम लोग। अब देखो कार्बन है जो, वो तो अपने चार बॉन्ड बना के खुश है, उसके पास कोई भी यार लोन पेयर है, नेगेटिव चार्ज नहीं है, लेकिन नाइट्रोजन के पास यहाँ पे चार लोन पेयर है, तो ये अटैक करता है अब इस कार्बन पे। तो देखो क्या बनता है, अटैचमेंट कहाँ से हो रहा है नाइट्रोजन से, तो देखो क्या बनेगा C S three C H two N C बनता है। क्या बन जाते हैं आपके आइसोसाइनाइड्स बन जाते हैं। ठीक है, इसकी बात यार हम लोगों ने हेलो एल्केन्स और हेलो एरीन्स में ही कर ली थी, सही है, क्लियर है। तो यहां से आप बना सकते हो इससे, और कैसे बना सकते हो, और अभी अभी हम देखने आए, देखा था हमने फ्रॉम डाइजोनियम सॉल्ट, देखना अभी से, फ्रॉम डाइजोनियम सॉल्ट से भी आप ये बना सकते हो। कैसे देखना, ये रिएक्शन अभी अभी हमने देखी थी थोड़ी देर पहले ही इसी वीडियो में। ये रहा डाइजोनियम सॉल्ट, इसकी सपोज करो रिएक्शन करा दी KCN के साथ, KCN के साथ रिएक्शन करा दी, तो ये साइनाइड है ना CN minus, ये जाके यहाँ पे ऐड हो जाएगा। देखो ये जाके ऐड हो जाएगा, प्लस N2 gas release हो जाएगी, प्लस इसमें KCl बन जाता है। तो देखो ये साइनाइड बन चुका है, क्या बन चुका है साइनाइड बन चुका है। ऐसे ही आप लोग कार्बोक्सिलिक एसिड के साथ भी रिएक्शन करा सकते हो, जैसे देखो कार्बोक्सिलिक एसिड से भी बना सकते हो। इसकी रिएक्शन कराई NH3 के साथ, तो कार्बोक्सिलिक एसिड है और NH3 आपका बेस है, तो एक एसिड बेस रिएक्शन हो जाती है, एसिड बेस रिएक्शन हो जाती है। यहां से यार ये H plus निकलता है और ये यहां पे जाके जुड़ जाता है। देखो क्या बनता है C S three C O O minus N H four plus. Basically N H three ने क्या करा, H plus accept कर लिया, और आपके कार्बोक्सिलिक एसिड ने क्या करा, H plus donate कर दिया। अब इस पे जब आप P2O5 डालते हो, क्या है ये P2O5, dehydrating agent. कौन है, डिहाइड्रेटिंग एजेंट। तो यार इसका डिहाइड्रेशन होता है और ये कन्वर्ट हो जाता है पहले अमाइड्स में। किसमें कन्वर्ट हो जाता है, अमाइड में। और फर्दर आप इसका जब डिहाइड्रेशन करते हो, हीट देनी पड़ती है, तो यहां से अब देखो, ये मैंने आपको पहले भी बताया था, वापस बता रहा हूं, यहां से यार ये वाटर निकलता है, H two दिख गया, बिल्कुल। तो देखो यहां से क्या बना लेता है, C H three C triple bond N, क्या बन जाते हैं आपके साइनाइड्स, क्या बन जाते हैं, साइनाइड बन जाते हैं। क्लियर। तो इस तरीके से भी आप यार साइनाइड्स बना सकते हो, इस तरीके से भी साइनाइड बना सकते हो। क्लियर, सही है, ये चीज सही है। तो अलग-अलग तरीके हैं यार प्रिपरेशन के साइनाइड्स के। अब जैसे हम लोगों ने एक टेस्ट देखा था जब हम amines पढ़ रहे थे, तो एक टेस्ट देखा था हमने, carbyl amine test, carbyl amine test, ठीक है, ये भी हमने देखा था। कौन से देते थे, वन डिग्री के amines देते थे। देखो, या पहले आपको एलिफैटिक ले लेते हैं, देखिए C H three C H two C H three C H two N H two, ठीक है। इसकी किसके साथ रिएक्शन कराते थे हम लोग, क्लोरोफॉर्म लेते थे और के ओ एच लेते थे, और कौन सा लेते थे, एल्कोहलिक लेते थे, करेक्ट। वन डिग्री का बनाया। ऐसे ही सपोज करो आप चाहो तो एरोमेटिक ले लो, चाहो तो आप एरोमेटिक ले लीजिए, एनिलीन ले लिया, इसकी रिएक्शन कराई क्लोरोफॉर्म के साथ और आपने के ओ एच लिया अगेन एल्कोहलिक कंडीशंस। तो क्या बनते थे आपके, आइसोसाइनाइड्स बनते थे। देखो ये बन जाएगा C S three C H two N double bond C, ऐसा कुछ, ये बन जाएगा आपका आइसोसाइनाइड। ऐसे ही यहां पे भी आपका ये आइसोसाइनाइड बन जाएगा, ये आइसोसाइनाइड बन गया। ये क्या है आपका आइसोसाइनाइड, ये क्या है आइसोसाइनाइड। और ये फाउल स्मेल लेते हैं ना, काफी इनकी गंदी स्मेल रहती है। तो मैंने यही बताया था, वन डिग्री के जो amines रहते हैं ये, ये टेस्ट दिखा देते हैं और बाकी आपके टू डिग्री और थ्री डिग्री के नहीं दिखाएंगे। ये चीज हमने बात करी थी, है ना। यहाँ पे लिखना चाहो तो लिख लो, only one degree amines give this test, give this test. Two degree और थ्री डिग्री नहीं देते हैं। Two degree and three degree amines does not give this test, does not give this test. ये टेस्ट नहीं देते हैं टू डिग्री और थ्री डिग्री वाले। करेक्ट, बहुत अच्छी बात है। तो इन तरीकों से आप लोग आपके साइनाइड्स, आइसोसाइनाइड्स ये बना सकते हैं, ठीक है। ये कुछ डेफिनेट तरीके हैं। और क्या है आपकी केमिकल रिएक्शंस, ठीक है, ये क्या है आपकी केमिकल रिएक्शंस। तो कुछ यार गिनती की दो तीन रिएक्शंस हैं बस इसकी गिनती की दो तीन रिएक्शन है। सबसे पहले तो क्या है हाइड्रोलिसिस। अब देखना यार, ये देख रखे हैं हम लोग, देखिएगा, देख रखे। जैसे आप लोगों ने साइनाइड लिया, आप लोगों ने साइनाइड लिया, इसकी आप लोगों ने हाइड्रोलिसिस करी, H plus H two O, partial करी, पार्शियल हाइड्रोलिसिस, तो क्या बनते थे, क्या बनते थे आपके अमाइड्स बनते थे, याद आ रहा है क्या बनते थे, अमाइड बनते थे। लेकिन उधर ही अगर आपने इसकी कंप्लीट हाइड्रोलिसिस करी, अगेन H plus और H2O, और आपने कंप्लीट हाइड्रोलिसिस करी, कंप्लीट हाइड्रोलिसिस, तो पहले अमाइड बनते थे and then they are finally converted into what, carboxylic acids, carboxylic acid, और अमोनिया रिलीज हो जाती है। इंटरमीडिएट स्टेप क्या रहता है, पहले हल्का फुल्का अगर आप पानी लेके आए तो अमाइड में कन्वर्ट हो जाएंगे, फिर आपने और पानी डाला तो वो अल्टीमेटली एसिड्स में कन्वर्ट हो जाते हैं। ये चीज देखी है हमने, बिल्कुल देखिए। तो साइनाइड्स की बात हुई। अगर उधर ही सपोज करो आइसोसाइनाइड है तो इनका भी यार हाइड्रोलिसिस होता है, इनका भी हाइड्रोलिसिस हो सकता है। आपने H plus डाला और पानी डाला तो देखो ये क्या बना लेते हैं, पहले R N H C double bond O H ये बना लेते हैं, और इस पे यार आप अगेन वाटर डालते हो, अगेन वाटर डालते हो, ये अल्टीमेटली कन्वर्ट हो जाते हैं आपके अमीन में, प्लस आपका कार्बोक्सिलिक एसिड बन जाता है, कार्बोक्सिलिक एसिड बन जाता है। देखो देखो ये ऐसा है कुछ, ठीक है। तो आपका ध्यान रखना है यार, अगर आप आइसोसाइनाइड्स का, आइसोसाइनाइड्स का हाइड्रोलिसिस करा रहे हो तो क्या बन रहे हैं, अमीन बन रहे हैं, क्या बन रहे हैं, amines बन रहे हैं, ठीक है। इसको चाहो तो यार आ, ऐसे भी देख सकते हो, जैसे देखो वाटर है ना, ये वाटर है तो यहाँ पे इसको ऐसे कर लो, एच ओ एच कर लो, तो यहाँ से बॉन्ड टूट जाता है बेसिकली, यहाँ से बॉन्ड टूट जाता है। तो देखो नाइट्रोजन के पास तो दो हाइड्रोजन हो गए, अमीन बना दिया, और वहां पे C double bond O O H आ रहा है, कार्बोक्सिलिक एसिड आ रहा है, एक कार्बोक्सिलिक एसिड आ रहा है। तो ये हो गई आपकी हाइड्रोलिसिस की। कोई यार नहीं पूछेगा आपसे, कोई ये नहीं पूछेगा कि यार मैकेनिज्म करके दिखाओ, नहीं, आपसे क्या पूछा जाएगा, अगर साइनाइड है, पार्शियल हाइड्रोलिसिस है तो क्या बन रहे हैं, अमाइड बन रहे हैं, ये पता होना चाहिए। कंप्लीट हाइड्रोलिसिस है तो क्या बन रहे हैं आपके, एसिड्स बन रहे हैं। और अगर आइसोसाइनाइड है तो उसके हाइड्रोलिसिस से क्या बन रहा है आपके, amines बन रहे हैं, amines बन रहे हैं, ठीक है। और वन डिग्री अमीन ही बनते हैं, वन डिग्री अमीन ही बनेंगे हमेशा। चलिए, तो ये एक आपकी हाइड्रोलिसिस रिएक्शन हो गई। दूसरी हो गई आपकी रिडक्शन, दूसरी हो गई आपकी रिडक्शन। जैसे देखो R C triple bond N, ठीक है। अब इसमें अलग अलग आप तरीके से रिडक्शन कर सकते हो, जैसे sodium in presence of C two H five O H alcoholic conditions, या फिर आप ले सकते हो लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड ले सकते हो, या फिर आप हाइड्रोजन और निकल ले सकते हो। तो ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, किसमें रिड्यूस हो जाएगा, अमीन में रिड्यूस हो जाएगा, अमीन में रिड्यूस हो जाएगा। और अगर आपके आइसोसाइनाइड्स हैं, आइसोसाइनाइड्स हैं, ठीक है, तो अगर इसका आप रिडक्शन करते हो, अगेन रिड्यूसिंग एजेंट कोई सा भी ले सकते हो ऊपर से, तो ये कन्वर्ट हो जाता है, ये भी अमीन में कन्वर्ट होता है, लेकिन it is two degree amine. कौन से डिग्री के अमीन है ये, this is two degree amine है। और ये कौन सी है, वन डिग्री की अमीन है। ये याद आ रहा है, एक नेम रिएक्शन है, अगर ये रिएजेंट यूज करते हो तो this is Mendius reaction.
है ना, ये देख रखा है, ठीक है, ये चीज देख रखी है। ऑलराइट, ऐसे ही एक और रिएक्शन होती है, एक और रिडक्शन ही रहता है आपका, स्टीफेंस रिडक्शन। ये हम लोगों ने आ, जो आपके कार्बोनिल कंपाउंड्स है, एल्डिहाइड कीटोन, वहां पे भी देखा था। जैसे ये रहे आपके साइनाइड्स, ये रहे आपके साइनाइड, आप क्या करा रहे हो, स्टीफन रिडक्शन करा रहे हो, तो S N C L two और एच सी एल के प्रेजेंस में, और आप H plus और पानी ले रहे हो। पहले क्या बनते हैं, इमीन्स बनते हैं। पहले क्या बनते हैं, imine, R C H double bond N H, ये कौन सा ग्रुप है, इमीन ग्रुप है, ठीक है। और अगेन इसका जब हाइड्रोलिसिस होता है, पानी इस पे और डलता है, तो they are converted into what, aldehydes, they are converted into what, aldehydes. तो ये स्टीफन रिएक्शन है, स्टीफन रिडक्शन, एक नेम रिएक्शन। ऑलराइट, तो देखो आपकी हाइड्रोलिसिस हो गई, हाइड्रोलिसिस रिएक्शन रहती है, रिडक्शन रिएक्शन रहती है, एंड लास्ट रिएक्शन है अगर ग्रिग्नार्ड के साथ कराते हो तो क्या होता है, reaction with Grignard, reaction with Grignard. तो क्या रहता है, जैसे ये है R C triple bond N, इसकी आप रिएक्शन करा रहे हो, सपोज करो R dash M G X, ये क्या आपका ग्रिग्नार्ड है, ठीक है, ग्रिग्नार्ड है। तो देखो क्या होता है आपका, यहां पे ये चार्ज क्या है, नेगेटिव चार्ज है ना, इधर इधर नेगेटिव चार्ज है, ये पाई बॉन्ड उछल के आता है नाइट्रोजन के ऊपर, तो नाइट्रोजन पे चार्ज आया नेगेटिव, कार्बन पे चार्ज आया पॉजिटिव, ये इधर अटैक कर लेता है इस पे, इस पे अटैक कर लेता है। तो देखो ये क्या बन जाता है, आर सी आर डैश, ठीक है, डबल बॉन्ड नाइट्रोजन के साथ है, नाइट्रोजन पे क्या चार्ज आया, नेगेटिव, और एम जी एक्स जाके यहां से जुड़ जाता है, यहां से जुड़ जाता है। अब आप इसका करते हो हाइड्रोलिसिस, हाइड्रोलिसिस, तो यहां से यार बॉन्ड टूटता है, दिखाएं आपको जरा, देखो यहां से आपका बॉन्ड टूटता है और आपका क्या बन जाता है, ये R C R dash double bond O, क्या बन जाते हैं, कीटोन्स बन जाते हैं, ठीक है। ये रिएक्शन थी आपकी ग्रिग्नार्ड के साथ, ये रिएक्शन थी ग्रिग्नार्ड के साथ, ठीक है। अब मेरी बात सुनो यार, मुझे पता है बहुत ज़्यादा थ्योरेटिकल हो गया है, है ना, कि ये रिएक्शन ऐसे हो रही है, ये रिएक्शन वैसे हो रही है, ऐसा वैसा वगैरह वगैरह, है ना। तो यार आ, ये चैप्टर ही ऐसा है, ये चैप्टर ऐसा है जिसमें यार थ्योरी ज़्यादा है कि हाँ यार ऐसे हो रहा है, ये ऐसे हो रहा है। जैसे एल्डिहाइड कीटोन्स था, वहाँ पे यार ज़बरदस्त आपकी मैकेनिज्म आते थे, तो यार वहाँ पे हमने भरपूर मैकेनिज्म के थ्रू ही चीज़ें देखी, फिर अल्टीमेटली ट्रिक देख देख, देख लेते थे तो वहाँ से चीज़ें क्लियर हो जाती थी। यहाँ पे यार एज सच कोई मैकेनिज्म नहीं है, लेकिन जितनी भी रिएक्शंस थी वो सारी चीज़ हमने कवर कर ली है। चैप्टर आपका फिनिश हो चुका है और ये तो हम हर चैप्टर के एंडिंग में आपको बोलते ही हैं, ठीक है। Thank you, thank you very much.
आप लोग जोर और शोर से पढ़ते रहो यार, देखो हल्का बिल्कुल भी नहीं पढ़ना है। ऑर्गेनिक खत्म हो गई है ना, ऑलमोस्ट आ गए हैं हम लोग चरम सीमा पे, ठीक है। हल्का बिल्कुल भी नहीं पढ़ना है, अपना मन बनाए रखो, जोर और शोर से पढ़ते रहो, सभी जो भी हैं आपके साथ हैं, और बस लगे रहो आप लोग, है ना, इतना ही बोलेंगे, लगे रहिए, ठीक है। अल्टीमेटली आप लोगों को जहां जाना है वहां पहुंच जाओगे। कंसिस्टेंसी इसकी, कंसिस्टेंसी इसकी, ठीक है। तो चलो इस पर्टिकुलर वीडियो को यहीं पे ही रखते हैं और ये चैप्टर आपका समाप्त हो चुका है। Alright, so take care everyone, have a great great day, see you guys, bye bye.